हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है सभी लोगों का आज के लेक्चर में। सभी लोगों का welcome करते हैं। क्या मेरी आवाज आ रही है? क्या मैं दिखाई दे रहा हूं? चेक करो फटाफट से बताओ और जल्दी से बता दो तुरंत। करें स्टार्ट? तैयार हैं सभी लोग? Chemical equilibrium in one shot, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं बेटा। तो प्रोग्राम की शुरुआत यहां से होती है। पहले थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं टाइप ऑफ रिएक्शन के बारे में, है ना। तो बेटा टाइप ऑफ रिएक्शन के बारे में अगर हम बात करें तो इरिवर्सिबल और रिवर्सिबल दो टाइप की रिएक्शन होती है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। इरिवर्सिबल रिएक्शन क्या होती है? The reaction which proceed in one direction, ठीक है, मतलब एक ही डायरेक्शन में होने वाली रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? Irreversible. Reactants are almost completely converted into products, मतलब रिएक्टेंट कन्वर्ट हो जाते हैं प्रोडक्ट में, and products do not, do not react to form reactant again, मतलब रिएक्टेंट कंज्यूम होकर क्या बना लेगा? प्रोडक्ट बना लेगा, है ना, और प्रोडक्ट वापस रिएक्टेंट नहीं बना पाएगा। Do not attain equilibrium state, क्योंकि रिएक्टेंट कंज्यूम हो गया, प्रोडक्ट बना लिया उसने, तभी तो इरिवर्सिबल बोल रहे हो, है ना। Such reactions are represented by single arrow, इस तरीके से लिखा होगा, ठीक है। तो ये सब क्या होती हैं? इरिवर्सिबल रिएक्शन होती हैं। क्लियर है एकदम? बहुत बेसिक सी चीज है, आपको पहले से भी पता होंगी। क्लियर? चलो भाई बहुत बढ़िया, आगे बढ़े, आगे बढ़े, जल्दी बोलो फटाफट से, आगे बढ़े, जल्दी बोलो, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? चलो भाई ध्यान से देखना जरा। अगर मैं रिवर्सिबल रिएक्शन की बात करूं तो क्या होता है? The reaction which proceed in both the direction, मतलब दोनों डायरेक्शन में जो होती है, under same experimental condition. Second point है reactant form product and product also react to form reactant in backward direction, मतलब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है और प्रोडक्ट क्या करता है, वापस रिएक्टेंट में कन्वर्ट हो जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, ठीक है। Attain equilibrium and never go for completion, reversible reaction कभी कंप्लीट नहीं होती है। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है, प्रोडक्ट जैसी बना वैसी वो रिएक्ट कर कर वापस रिएक्टेंट बनाने लगता है। रिप्रेजेंटेड बाय डबल एरो, इस तरीके से भी दिखा सकते हो आप और ऐसे भी दिखा सकते हो आप, ठीक है। बहुत बेसिक से पॉइंट है, फटाफट से रीड कर लो, ठीक है, फटाफट से रीड कर लो।
ठीक, क्लियर? चलो भाई बहुत बढ़िया। नेचर ऑफ इक्विलिब्रियम की बात कर लेते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। Equilibrium can be achieved from either direction, मतलब फॉरवर्ड से बैकवर्ड में भी अचीव किया जा सकता है और बैकवर्ड से फॉरवर्ड। मतलब आपको इनिशियली रिएक्टेंट दिया जाए तो वो प्रोडक्ट बनाएगा और प्रोडक्ट वापस रिएक्ट करके रिएक्टेंट बनाएगा, या फिर इनिशियली प्रोडक्ट भी दिया जाए तो वो रिएक्टेंट बनाएगा और रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करके क्या कर देगा, प्रोडक्ट बना लेगा। ठीक है, ऐसा है। सेकंड पॉइंट देखो, equilibrium is dynamic in nature. Equilibrium क्या होता है? डायनेमिक नेचर का होता है, मतलब मूव करता है तो रुकता रुका नहीं रहता, स्टैटिक नहीं रहता। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है, प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बन जाता है। ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया। Third point, a catalyst can change the rate of reaction. देखो कैटलिस्ट डायरेक्शन प्रेडिक्ट नहीं करता, लेकिन ये रेट ऑफ रिएक्शन को कम कर देता है। पॉजिटिव कैटलिस्ट की बात कर रहा हूं मैं, है ना, सॉरी बढ़ा देता, कम नहीं करता, बढ़ा देता, एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है। अगर मैं पॉजिटिव कैटलिस्ट की बात करूं तो पॉजिटिव कैटलिस्ट क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देते हैं एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके। ठीक, अगला point, equilibrium can be observed by constancy of some observable property, like colour कुछ दिख जाए आपको, ठीक है, प्रेशर हो जाए, प्रेशर कोई पर्टिकुलर प्रेशर आपको बता दिया जाए, कॉन्सेंट्रेशन हो, टेम्परेचर हो, तो इससे आप पता लगा सकते हो कि इक्विलिब्रियम अचीव हो गया है। Equilibrium can be affected by changing factors like pressure, temperature, concentration, volume, जिसको अपन Le chateliers principle में स्टडी करेंगे। ठीक, क्लियर? तो ये कहानी है, बहुत बेसिक से पॉइंट है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनाया जा सकता है यहां से। आगे बढ़ते हैं, इक्विलिब्रियम का ग्राफिकल एनालिसिस कर लेते हैं। ध्यान से सुनना जरा। ग्राफिकल एनालिसिस क्या कर रहा हूं, पहले आप कंडीशन समझ लो क्या है। रिएक्टेंट से रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है, ऐसा आपको दे रखा है इक्विलिब्रियम, ठीक है, और प्रोडक्ट से रिएक्टेंट भी है इसमें, है ना। अब ध्यान से सुनना, अगर मैं ग्राफिकल एनालिसिस करूं तो मुझे पहले कुछ कंडीशन माननी पड़ेंगी। जैसे मेरे पास स्टार्टिंग में सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट है, सुनना ध्यान से, मेरे पास स्टार्टिंग में सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट है और रिएक्टेंट कंज्यूम होकर क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है। और जैसे ही प्रोडक्ट बनने लगा तो वो बढ़ने लगा, रिएक्टेंट कंज्यूम होने लगा तो कम होने लगा। तो अगर मैं कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाऊं तो कुछ इस तरीके से बना सकता हूं कि स्टार्टिंग में मेरे पास कुछ रिएक्टेंट है, अगर रिएक्टेंट है तो ये क्या होगा, कम होगा, इस तरीके से दिखा देते हैं। और प्रोडक्ट है तो क्या होगा, ये प्रोडक्ट बेटा बढ़ेगा इस तरीके से। और जब कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट हो जाएंगी उस टाइम पर हम बोल देंगे कि इक्विलिब्रियम अचीव हो गया। तो जब कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट हो जाएंगी उस टाइम पर हम बोल देंगे इक्विलिब्रियम अचीव हो गया। ठीक है, तो ये कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम का ग्राफ है। ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, और ऐसा भी तो हो सकता था भैया, इधर देखो ध्यान से, कि कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज हो, रिएक्टेंट की डिक्रीज हो और प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़े लेकिन कट ना करें, ऐसे भी तो हो सकता है। और जहां ये कांस्टेंट हो जाए वहां पर इक्विलिब्रियम अचीव हो गया।
ठीक, तो ये जो पॉइंट है ये किसका है, इक्विलिब्रियम का। ऐसा भी तो हो सकता है कांस्टेंट में भैया देखना कि रिएक्टेंट डिक्रीज हो, ठीक है, और प्रोडक्ट क्या हो, इंक्रीज हो, और इस तरीके से ऐसा, और ये दोनों सेम हो जाएँ, ऐसा भी तो हो सकता है, सेम हो जाए और जिंदगी भर कांस्टेंट रहें, फिर मतलब इक्विलिब्रियम अचीव हो गया। तो ये तीनों ही condition concentration versus time graph की क्या बताती हैं, इक्विलिब्रियम बताती हैं। बहुत ध्यान से सुनना, कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट हो जाए या सेम हो जाए, और कांस्टेंट हो गई ना तो वो जिंदगी भर कांस्टेंट रहे, फिर आगे चेंज ना हो आगे, है ना, तो इक्विलिब्रियम है। आप देखो जरा ध्यान से इधर, आप इस पॉइंट पर बात करोगे तो इस पॉइंट पर दोनों की कॉन्सेंट्रेशन सेम हो गई, रिएक्टेंट की भी हो गई और प्रोडक्ट की भी हो गई, तो ये इक्विलिब्रियम थोड़ी है, क्यों, अगले ही पल में कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंट हो गई, तो ये इक्विलिब्रियम नहीं है, ध्यान रखना। इक्विलिब्रियम का मतलब ही क्या होता है, कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट हो जाए या सेम हो जाए, ठीक है, क्लियर है एकदम, क्लियर क्लियर, आगे बढ़े। चलो भाई, अगर मैं रेट वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाऊँ, रेट वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाऊँ, ध्यान से देखना जरा, रेट वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाऊँ, तो बेटा रेट वर्सेस टाइम के ग्राफ में आपका रेट सेम होना चाहिए, कांस्टेंट से काम नहीं चलेगा। तो अगर मैं आपसे पूछूँ बेटा बताओ क्या ये इक्विलिब्रियम है, जल्दी बताना, क्या ये इक्विलिब्रियम है? नहीं है, रेट का सेम होना जरूरी है, ये इक्विलिब्रियम नहीं है। क्या ये इक्विलिब्रियम है, जल्दी से बता दो, क्या ये इक्विलिब्रियम है? नहीं है, रेट का सेम होना जरूरी है। ऐसा नहीं कि एक बार सेम हो गई फिर आगे अलग हो गई, सेम हो जाए और जिंदगी भर सेम रहें, ठीक है, तो ये भी इक्विलिब्रियम नहीं है। अगला देखना जरा, क्या ये इक्विलिब्रियम है, बताना, क्या ये इक्विलिब्रियम है? यस है। क्यों? क्योंकि ये रेट सेम हो गई और फिर जिंदगी भर सेम रही, तो इसको मैं इक्विलिब्रियम बोलूँगा। मतलब सीधा सा ये है कि आर एफ आर बी अगर बराबर हो गए तो इक्विलिब्रियम है, और कॉन्सेंट्रेशन में कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट हो जाए या कॉन्सेंट्रेशन सेम हो जाए, ठीक है, सेम के साथ कांस्टेंट ही हो जाए, चेंज ना हो, है ना, तो इसको इक्विलिब्रियम बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। ऐसा होता है। एक बच्चा कह रहा है इंटरसेक्ट होने का मतलब क्या बेटा? इंटरसेक्ट होने का मतलब यहाँ पर इक्विलिब्रियम नहीं है, वहाँ पे तो था ही नहीं, यहाँ भी नहीं है। क्यों? कॉन्सेंट्रेशन सेम तो हो रही है उस इंटरसेक्शन पॉइंट पर, लेकिन कांस्टेंट नहीं आगे फिर, है ना, क्लियर। कांस्टेंट भी होना जरूरी है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, क्लियर है एकदम ग्राफ। चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। आगे चलते हैं बेटा, law of mass action, Guldberg और वागे ने दिया था ये लॉ ऑफ मास एक्शन। क्या होता है? The rate of reaction, the rate of reaction is directly proportional to, directly proportional to the concentration, directly proportional to the product of, uh, proportional to the product of concentration of reactants to the power of, to the power of respective stoichiometric coefficient, stoichiometric coefficient. कैसे लिखोगे ध्यान से सुनना जरा। अगर मेरे पास एक रिएक्शन है alpha A plus beta B और इससे बन रहा है gamma C plus delta D, ठीक है, इस तरीके से, और मैंने इन सबको गैस ले लिया, तो मैं कैसे लिखूंगा ध्यान से देखना। मुझे एक बात बताओ, इस रिएक्शन की रेट को आरएफ बोल सकता हूं फॉरवर्ड के लिए और बैकवर्ड को आरबी बोल सकता हूं। तो फॉरवर्ड के लिए रिएक्टेंट ए और बी है बेटा, तो RF is directly proportional to A की पावर अल्फा और बी की पावर बीटा, और RB is directly proportional to C की पावर गामा और डी की पावर डेल्टा। अगर मैं प्रोपोर्शनैलिटी हटा दूं तो आरएफ क्या आ जाएगा, rate constant K F forward direction का, ए की पावर अल्फा बी की पावर बीटा, और आरबी क्या आ जाएगा, रेट कांस्टेंट बैकवर्ड का केबी, सी की पावर गामा और डी की पावर डेल्टा। अब अगर मैं आपसे बोलूं इक्विलिब्रियम कब अचीव होगा, जब फॉरवर्ड डायरेक्शन की रेट बैकवर्ड डायरेक्शन की रेट के क्या हो जाए, बराबर हो जाए, ठीक है, फॉरवर्ड की और बैकवर्ड की रेट क्या हो जाए, बराबर हो जाए, तो इनको हम बराबर कर देंगे। पहले आप इसको अच्छे से देख लो एक बार। फॉरवर्ड की रेट आरएफ है, बैकवर्ड की रेट बेटा आरबी है, रेट कांस्टेंट फॉरवर्ड का केएफ है, बैकवर्ड का रेट कांस्टेंट केबी है, ठीक है। चलो भाई चेक कर लो जरा, चेक कर लो, क्लियर? आगे बढ़े, आगे बढ़े, ठीक। चलो भाई ध्यान से देखना आप जरा। तो मैंने इनको बराबर कर दिया अगले पेज में, अब मैं इसको अगले पेज में बराबर कर देता हूं। अगर मैं आरएफ और आरबी को बराबर कर दूं तो कैसा दिखेगा, ध्यान से देखना। At equilibrium, at equilibrium RF RB बराबर हो गए तो केएफ सी की पावर गामा, डी की power delta, KB, sorry KF में ए की पावर था ना, केएफ ए की पावर अल्फा, बी की power beta, beta is equal to K B, C की पावर गामा और डी की पावर डेल्टा। चेक कर लो जरा एक बार, देखो केबी में सी और डी आते हैं और केएफ में ए और बी आते हैं, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इसको यहां ला रहा हूं, तो के एफ अपॉन के बी लिख रहा हूं। क्या लिख रहा हूं, सी की पावर गामा, डी की power delta divided by A की पावर अल्फा और बी की पावर बीटा। और ये जो के एफ बाय के बी है बेटा, इसी को ही हम क्या बोलते हैं, के एफ बाय के बी का नाम है केसी। तो केसी का एक्सप्रेशन क्या आ गया, सी की पावर गामा, डी की power delta divided by, divided by A की पावर अल्फा और बी की पावर क्या आएगा बेटा, बीटा। तो केसी क्या आ गया आपका ऐसा। अब आप डायरेक्ट लिखा करोगे रिएक्शन के लिए, एक बार तो मैंने दिखा दिया ताकि आपको समझ में आ जाएगी कैसे लिखा है। अब आप डायरेक्ट लिखोगे कैसे, कोई भी रिएक्शन दी जाएगी प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट कर देना आप तो कॉन्सेंट्रेशन का, ठीक है, और जो भी कोफिशिएंट है उसको पावर लगा देना। अब यहां पर आपको ध्यान देने की जरूरत यह है कि फॉर सॉलिड्स, फॉर सॉलिड्स अगर आ गया, ठीक है, तो कॉन्सेंट्रेशन या एक्टिव मास को हम क्या मान लेते हैं, यूनिटी मान लेते हैं, वन मान लेते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक, क्लियर। तो केसी क्या आ गया, सी की पावर गामा, डी की पावर डेल्टा, ए की पावर अल्फा, बी की पावर बीटा। सॉलिड के लिए हम इसको क्या मान लेंगे, वन मान लेंगे, क्लियर है। अब इसी तरीके से आप केसी हर रिएक्शन का लिख सकते हो, ठीक। चलें आगे बढ़े, चलो भाई different type of equilibrium constant discuss कर लेंगे अपन। अब देखो जरा, हमें दो टाइप के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पढ़ने हैं, केसी और क्या पढ़ना है, केपी। अब ये जो केसी होता है ये हम पीछे से कर चुके हैं। कैसे केसी कैसे लिखते हो आप, केसी कैसे लिखते हो बताओ जरा। अगर मेरे पास reaction alpha A beta B gamma C delta D है तो मैं ऐसे लिख सकता हूं केसी को, केसी को ऐसे लिख सकता हूं, ठीक। अगर मुझे केपी लिखना है तो same law of mass action लगाओ, लेकिन किसके लिए, प्रेशर के लिए। तो कैसे बोलोगे, यहां कॉन्सेंट्रेशन है तो यहां क्या आ जाएगी, प्रेशर, ठीक है, इस तरीके से। अगर केसी में कॉन्सेंट्रेशन आ रही है तो केपी में क्या आने लगेगा, प्रेशर आने लगेगा बस, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो केसी क्या होता है, equilibrium constant in terms of concentration, और केपी क्या होता है बेटा, equilibrium constant in terms of pressure, ठीक है। और गैस के लिए ही आप प्रेशर लेते हो, सॉलिड लिक्विड का नहीं लेते हो, ये ध्यान रखना आप, ठीक, क्लियर। आगे बढ़े।
केसी हो गया, केपी हो गया, ऐसे लिखना है आपको। मैंने रिएक्शन कौन सी कंसीडर करी थी? Alpha A plus beta B, gamma C plus delta D. ये रिएक्शन मैं मान के चला था और इसी से मैंने क्या लिख दिया था? केसी भी लिख दिया था और केपी भी लिख दिया था। क्लियर है? चलें आगे, बहुत बढ़िया। अगला देखो, केसी केपी का Relation क्या होता है, ध्यान से समझना जरा। केसी केपी का Relation ऐसा होता है कि Kp is equal to Kc RT की पावर डेल्टा एनजी। इसका भी डेरिवेशन होता है लेकिन हम कर नहीं रहे हैं, ठीक है। ये एक Relation होता है केपी और केसी का। अब यहां पर डिफरेंट केसेस, और ये JEE Main के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या? केस वन, अगर तुम्हारा डेल्टा एनजी, डेल्टा एनजी क्या होता है? Number of moles of gaseous product minus number of moles of gaseous reactant. अगर डेल्टा एनजी ग्रेटर देन जीरो है तो केपी क्या होगा? ग्रेटर देन केसी। सही बात है ना भाई? अगर डेल्टा एनजी ग्रेटर देन जीरो है तो केसी में कुछ मल्टीप्लाई कर रहे हो ना आप, है ना। केस टू क्या बनेगा बेटा? केस टू बनेगा इफ डेल्टा एनजी तुम्हारा क्या है, लेस देन जीरो है, तो केपी क्या होगा? लेस देन केसी होगा। क्यों? अगर डेल्टा एनजी लेस देन जीरो है तो यहां पावर नेगेटिव आएगी ना, तो वो वन अपॉन आरटी का कुछ पावर बनेगा, ठीक है, तो वो कम हो जाएगा। केस थ्री, अगर, अगर डेल्टा एनजी बेटा तुम्हारा क्या है, जीरो है, तो केपी किसके बराबर हो जाएगा? केसी के बराबर हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम में। तो Kp greater than Kc, Kp less than Kc, Kp equal to Kc किन कंडीशन पर होता है इस पर। और यहां जो टेम्परेचर है, ध्यान सुनना, यहां जो टेम्परेचर है उसके बारे में हमें बात करनी होगी, तो मैं एक अलग केस बना देता हूं। क्या? केस नंबर चार, अगर तुम्हारा इफ टेम्परेचर क्या हो जाए वन बाय आर, ध्यान से सुनना, अगर टेम्परेचर तुम्हारा वन अपॉन आर हो जाए तो ये तो वन बन जाएगा, और वन बन जाएगा तो वन की पावर डेल्टा एनजी में कुछ भी रखो, केपी इक्वल टू केसी आएगा, तो ऑलवेज केपी इक्वल टू केसी, फिर तुम्हारा डेल्टा एनजी पे डिपेंड नहीं करेगा, तो यहां टी वन बाय आर के अलावा होना चाहिए, ठीक है, क्लियर? क्लियर? तो ऐसा होता है। हाँ बेटा, पार्शियल प्रेशर ही लेना है, ठीक है, केपी में पार्शियल प्रेशर। चलें आगे बढ़े। डेल्टा एनजी कैसे निकालते हैं? बहुत बढ़िया सवाल पूछा है आपने, वाह क्या बात है। एग्जाम में इतना टाइम कम बचा और तुम डेल्टा एनजी पूछ रहे हो। Number of moles of products, आ जाओ जरा बता देते हैं। Number of moles of gaseous products minus number of moles of gaseous reactant, ठीक है, इस तरीके से हम क्या निकालते हैं, डेल्टा एनजी। क्लियर है बेटा? आगे बढ़े, चलो भाई बहुत बढ़िया।
अब देखो जरा सवाल कर लो, KP greater than KC for, आ जाओ जरा फटाफट से। अगर केपी केसी कंपेयर कराना है तो सबसे पहले डेल्टा एनजी निकाल लो। टेम्परेचर के बारे में कुछ नहीं बोला है तो कुछ बात नहीं करनी, आपको स्पेशली बोलेगा T equal to one by R तभी बात करना। डेल्टा एनजी यहां क्या है बताओ, इधर हो गया दो माइनस, इधर कितना सम आ रहा है कोफिशिएंट का, तीन और एक चार, तो ये माइनस दो आ गया। और डेल्टा एनजी लेस देन जीरो है तो केपी लेस देन केसी होगा, ये गलत हो गया। तो मैं तो बस ये चेक करना है कि डेल्टा एनजी ग्रेटर देन जीरो किसके लिए है। इसका डेल्टा एनजी क्या है बताओ जरा, इधर है टू और इधर भी टू हो गया जीरो, तो यहां केपी केसी बराबर होंगे। इधर आ जाओ जरा, ठीक है, इसको थोड़ा बैलेंस कर लो, बैलेंस नहीं है, यहां टू लिख रहा हूं है ना। अब इसका डेल्टा एनजी निकालो, क्या आएगा डेल्टा एनजी, टू माइनस दो और एक कितना हो गया तीन, माइनस वन, तो ये भी आंसर नहीं होगा, ठीक है। इधर आ जाओ जरा, इसका डेल्टा एनजी निकालो, टू माइनस वन क्या आ गया वन, ग्रेटर देन जीरो, यही आंसर है। Dholakpur is the right answer. Clear है एकदम, क्लियर है एकदम बेटा, सब बढ़िया चल रहा है एकदम मस्त मामला, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ऐसे करना सवाल एग्जाम में आते रहते हैं ऐसे। चलो भाई अगला सवाल, CO plus Cl2 से क्या बन रहा है, COCl2, find Kc by Kp। अब देखो जरा इसका डेल्टा एनजी बता दो जरा कितना है, इधर वन है इधर टू है, क्या आ जाएगा माइनस वन, तो Kp is equal to Kc R T की पावर क्या आ जाएगा माइनस वन। तुम्हें क्या निकालना है, केसी बाय केपी निकालना है, क्या निकालना है, केसी बाय केपी निकालना है। तो ये क्या हो जाएगा आर टी हो जाएगा ना, चेक कर लो जरा एक बार, क्यों ये वन अपॉन आर टी हो जाएगा, आर टी उधर चला गया, केपी इधर आ गया। क्लियर, क्लियर है, ठीक है, आगे बढ़े, आर टी हो जाएगा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस बेटा, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आ जाओ जरा, क्या कह रहे हैं इसमें, तुम्हें निकालना है find T when KP by KC कितना है, तीन है। आ जाओ जरा, KP is equal to KC, R T की पावर मुझे बता दो, डेल्टा एनजी कितना है इसका, ये डेल्टा एनजी है ना, बताओ जरा डेल्टा एनजी कितना है। राइट साइड कोफिशिएंट का सम दो आ गया, गैस है और यहां एक है, तो डेल्टा एनजी वन आ गया। तो केपी बाय केसी क्या आ गया, डेल्टा एनजी वन है ना, तो आरटी आ गया। और केपी बाय केसी कितना दे रखा है, तीन दे रखा है, ठीक है, और डिवाइड बाय आर कर दो, ये क्या आ गया तापमान टी, तीन बाय आर, आर होता है वन बाय ट्वेल्व, तीन इंटू बारह, छत्तीस हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है, थ्री बाय आर, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, KP for the reaction at 191 degree centigrade is 1.24, find KC। ये सॉलिड है, ये गैस है, ये गैस है, तो यहां से डेल्टा एनजी निकालने पहले क्या आएगा, ये वन है माइनस यहां थ्री बाई टू, बेटा ध्यान देना सॉलिड मत ले लेना यहां पर ना, सॉलिड नहीं लेना, तो one minus one three by two minus one by two, बहुत बढ़िया। KP is equal to KC, R D की पावर क्या है बड़ा, delta NG minus half, KP कितना दे रखा है 1.24, केसी क्या करना है निकालना है, आर को रख दो वन बाई ट्वेल्व और टेम्परेचर को रख दो कितना 191 प्लस 273, ठीक है, और इसकी पावर क्या आ जाएगी माइनस हाफ, इसको डिवाइड कर देना केसी आ जाएगा, ठीक है, क्लियर।
बेटा केपी का मतलब होता है equilibrium constant in terms of pressure, और केसी का मतलब होता है equilibrium constant in terms of concentration. और इस प्रकार के सवाल ना पूछें, ड्रॉपर में हो, है ना, पेपर है तुम्हारा भाई अभी <laughs> थोड़े दिनों बाद। <laughs> एप्लीकेशन ऑफ के, देखो जरा क्या कह रहे हैं, stability of reactant and product बताने के लिए। कैसे? अगर कोई रिएक्शन है, रिएक्टेंट से क्या बन रहा है, प्रोडक्ट, ठीक है, इसका तुमने के निकाला, के कैसे निकालोगे, concentration of P upon R, ऐसा। अगर तुम केसी निकालना चाहते हो तो ऐसे निकालोगे, अगर तुम केपी निकालना चाहते हो तो क्या करोगे, pressure of P upon partial pressure of R, ऐसे लिखोगे आप, यही लिखोगे ना। अब मुझसे एक बात सुन लो जरा, चाहे केपी हो चाहे केसी हो, मैं के लिख देता हूं। अगर के ज्यादा है तो प्रोडक्ट ज्यादा है, प्रोडक्ट ज्यादा है मतलब रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में, मतलब क्या बोलूंगा, प्रोडक्ट स्टेबल, प्रोडक्ट स्टेबल। क्यों? रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन जाएगी ना। अगर के कम है तो लेफ्ट साइड रिएक्शन जाएगी, मतलब रिएक्टेंट स्टेबल है। तो के से तुम बता सकते हो, अगर के ज्यादा तो प्रोडक्ट स्टेबल, अगर के कम तो रिएक्टेंट स्टेबल। ठीक है, बहुत बढ़िया, क्लियर है बेटा। संस्कार कह रहा है आर वन बाई ट्वेल्व कैसे होता है बेटा, अगले साल की तैयारी चालू कर दो तुम, है ना। चलो भाई आ जाओ इधर, इधर आ जाओ। In which reaction product is more stable, बताना जरा, in which reaction product is more stable, बोलो प्रोडक्ट किसमें ज्यादा स्टेबल होगा बताओ, जिसका के क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा। देखो जरा किसका के ज्यादा है, इनमें से चेक करो किसका के ज्यादा है, प्रोडक्ट किसमें स्टेबल है, किसका के ज्यादा है। ये है तुम्हारा 200, क्या है 200, ये तो 10 की पावर माइनस थ्री है, 10 की पावर माइनस थ्री, ये 294। Chennai is the right answer. More stable चाहिए ना, अरे भाई मोर स्टेबल चाहिए भैया, ठीक, चलें आगे बढ़े, मोर स्टेबल चाहिए, अरे बहुत सही, वेरी नाइस वेरी नाइस, ठीक है, चलें आगे, आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं Factors affecting K की, ठीक है, इसको पहले पढ़ लेते हैं क्या क्या फैक्टर अफेक्ट करते हैं के को, फिर उसके बाद D.O.D पे चलेंगे। Factors affecting K की अगर बात करें तो दो फैक्टर हम ले रहे हैं। नंबर वन टेम्परेचर, ध्यान से देख लो जरा, टेम्परेचर तापमान, टेम्परेचर पर कैसे डिपेंड करता है, इक्वेशन होती है क्या, log K2 by K1। अब यहां पर तुम्हारा K, KC भी हो सकता है, KP भी हो सकता है ना। Log K2 by K1 is equal to delta H upon Clausius Clapeyron equation का नाम सुना होगा आपने, 2.3 R, ठीक है, 1 अपॉन T1 minus one upon T two, ठीक है। और ये ध्यान रखना, equilibrium constant depends only on the temperature, ध्यान रखिएगा, equilibrium constant depends only on the temperature, ठीक। तो log K two by K one क्या आ गया, delta H upon two point three R one upon T one minus one upon T two. इस तरीके से वेरिएशन होता है इसका। डेल्टा एच क्या है, हीट ऑफ रिएक्शन, T1 क्या है, T1 टेम्परेचर पर K1 इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और T2 पर K2 इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, ठीक है। तो पहला फैक्टर आपका ये हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, ध्यान से सुनना, अगर मेरे पास, अगर मेरे पास डेल्टा एच पॉजिटिव है तो क्या बोलते हो रिएक्शन, एंडोथर्मिक बोलते हो। और मेरे पास डेल्टा एच क्या है, नेगेटिव है, तो क्या बोलते हो, एक्सोथर्मिक बोलते हो। ध्यान रखिएगा, एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक वो तो रिएक्शन पे डिपेंड करता है कि डेल्टा एच क्या दिया है, आप वैल्यू पुट करके सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका टेम्परेचर डिपेंडेंस। क्लियर? आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं। हाँ, यहां पर ध्यान रखना, देखो बहुत ध्यान सुन लो, तुम्हारा जो केपी केसी जब खेल रहे थे तुम, तब आर वहां वन बाई ट्वेल्व रख रहे थे, क्यों, पॉइंट जीरो एट टू वन रखते थे। लेकिन यहां पर आपको डेल्टा एच जो भी यूनिट में दे रखा हो, अगर डेल्टा एच तुम्हें, अगर डेल्टा एच तुम्हें जूल में दे रखा है तो आर को रखना है बेटा twenty five by three joule वाला, और अगर डेल्टा एच तुम्हें कैलोरी में दे रखा है तो आर को रखना है टू, ध्यान रखिएगा। और केपी बाई केसी जो पीछे हमने पढ़ा था, याद करो, KP equal to KC RT की पावर डेल्टा एनजी वाले में, यहां आर की यूनिट का किसमें रखते हो, one by twelve, point zero eight two one litre ATM पर मोल केल्विन, ध्यान रखना इस बात का, है ना। तो ये एकदम ध्यान रखना है आपको। और जो भी डेल्टा एच दिया जाए, चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव, साइन के साथ पुट कर देना, ठीक है। क्लियर? ये गिवन होगा आपको डेल्टा एच क्वेश्चन में, T one T two given होगा, के वन गिवन होगा, के टू निकालना होगा। आगे बढ़ रहा हूं मैं, ध्यान से देखना। अब इसी में एक फैक्टर और है दूसरा, स्टोइकियोमेट्री ऑफ द रिएक्शन, और ये JEE Main के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं इससे, ध्यान से सुन लेना जरा, ध्यान सुन लेना जरा। सेकंड फैक्टर मैं लिख रहा हूं stoichiometry of the reaction, stoichiometry of the reaction, ध्यान से देखिएगा, स्टोइकियोमेट्री ऑफ द रिएक्शन कैसे, अलग अलग केसेस ले लेते हैं। केस वन, अगर तुम्हें, अगर तुम्हें ए से बी के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के दे रखा है, तो अगर तुम रिएक्शन को रिवर्स कर दोगे तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट नया जो होगा वो भी रिवर्स हो जाएगा, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। पहला केस हो गया। केस टू, ध्यान से देखना, केस टू, अगर मुझे ए से बी का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन दिया है और मैं इसमें किसी कोफिशिएंट ए से मल्टीप्लाई कर दूं, तो नया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो होगा वो उसकी पावर हो जाएगी। मान लो टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो स्क्वायर, थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्यूब, इस टाइप से मामला चलेगा, ठीक है। तो ये होता है केस टू। केस थ्री देखना, थर्ड केस क्या कहता है, अगर तुम्हें ए से बी का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन और सी से डी का के टू दिया है और तुमसे पूछा है कि इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर दो, ऐड कर दो, तो नया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बेटा पता है क्या हो जाएगा, दोनों का मल्टीप्लाई। जब कभी भी रिएक्शन ऐड होती है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाते हैं बेटा, मल्टीप्लाई। जब रिएक्शन रिवर्स करते हो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वन अपॉन हो जाएगा। जब रिएक्शन में किसी से मल्टीप्लाई करते हो तो उसकी पावर लगा देना। अब अगर आप पूछो कि सर किसी कोफिशिएंट से डिवाइड कर दें तो अलग से क्यों पढ़ें, यही तो हो गया। अरे भैया किसी भी कोफिशिएंट से डिवाइड करने का मतलब है उसके वन अपॉन से मल्टीप्लाई करना। जैसे अगर आप बोलो टू से डिवाइड करना सर जरा, अरे तो टू से डिवाइड करने का मतलब ही हो गया कि वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, है ना। टू से डिवाइड करने का मतलब ही वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो वन बाई टू कर देना यहां पर, तो अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है उसको, ठीक है, क्लियर। बस इतने तीन केसेस में ही कवर हो जाएगा, ठीक। अब आप बोलो सर इनको माइनस कर दें, अरे माइनस के रिवर्स करके ऐड कर दो ना, उसका मतलब ही माइनस हो गया, ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। आगे बढ़े, देख लो एक बार, देख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लो एक बार अच्छे से, अच्छे से देख लो एक बार, ठीक है। और जो बच्चे लिख रहे हैं ना इक्विलिब्रियम क्या होता है, ठीक है, इस टाइप के सवाल <laughs> सॉलिड का एक्टिव मास बन गया बेटा, अगले साल भी एग्जाम होगा, ध्यान रखना। आगे बढ़े, चलो भाई ध्यान से देखेंगे और इसका सवाल कर लें क्या, इसके क्वेश्चन कर लेते हैं पहले, अच्छा लगेगा आपको PYQs, फिर आगे बढ़ेंगे। कहां गए, कहां गए, चलो कुछ पीवाईक्यू करते हैं पहले, है ना। आ जाओ जरा 2019 12 अप्रैल का क्या कहना है इनका, KP not equal to KC, कुछ पीवाईक्यू कर लेते हैं। KP not equal to KC, ध्यान से देखना जरा, KP not equal to KC का मतलब क्या है, किसके लिए नहीं है, चेक करो, डेल्टा एनजी से चेक करेंगे ना बेटा। डेल्टा एनजी क्या है यहां पर दो, यहां पर क्या देखो ये सॉलिड है, ये क्या है वन, दो माइनस एक क्या आ गया, वन आ गया, ओ एम जी, यही आंसर आ गया आगरा। बाकी चेक कर लो, सबका डेल्टा एनजी कुछ ना जीरो ही आ रहा होगा, और क्या। इसका क्या आ रहा है जीरो, देखो इसका डेल्टा एनजी जीरो है, इसका डेल्टा एनजी क्या है बेटा जीरो है, और इसका डेल्टा एनजी क्या है बेटा जीरो है। तो क्या आंसर आ गया आपका आगरा, सीधा सा है, बहुत बढ़िया, सबका ही आंसर आ गया, वेरी गुड, क्या बात है, एकदम सही जा रहे हो। चलो भाई यहां आ जाना जरा, अगला सवाल कहां गया, हम्म ठीक है, यहां पर SO2 है। चलो भाई सल्फर सॉलिड O2 क्या बना रहा है, SO2 K1 दिया है, सल्फर सॉलिड O2 SO3 बना रहा है, K2 दिया है। The equilibrium constant for the reaction, इसके लिए बताना है आपको, ध्यान रखना, ठीक है। ये भी 2019 का ताजा ताजा बेटा, इस टाइप के सवाल आते रहते हैं। आओ जरा, आओ इधर आओ, ओड़ा इधर आओ, क्या कहना है इसमें, ध्यान से देखेंगे। K1 K2 given है और मुझे इसके लिए निकालना है, क्या करना चाहिए।
पहली वाली रिएक्शन को रिवर्स कर लो, क्यों? SO2 राइट आ रहा है जबकि तुम्हें लेफ्ट चाहिए था, ठीक है, और जो कम बार आता है उसी को मैनेज करो, ज्यादा बार वाला ऑटोमेटिकली हो जाएगा, ठीक है। तो इसको तुम रिवर्स कर दो, 2 से मल्टीप्लाई कर देना, और इसको छेड़ना मत, क्यों? दो एसओ थ्री, दो एसओ थ्री यही है, जबकि यहां SO2 राइट है, यहां SO2 लेफ्ट है, और 2 से मल्टीप्लाई। बहुत आसान है क्या, इसको कर दो रिवर्स, रिवर्स करोगे तो वन अपॉन के वन, और क्या करना है, 2 से मल्टीप्लाई मतलब स्क्वायर, और सेकंड वाले में ऐड कर देना मतलब मल्टीप्लाई, आपका थर्ड का आ जाएगा। चेक कर लो जरा एक बार, सही लिखा है मैंने। तो K2 डिवाइडेड बाय K1 का स्क्वायर, K2 कितना है बेटा, 10 की पावर 129 डिवाइडेड बाय K1 का स्क्वायर, 10 की पावर 52 का स्क्वायर, 52 का स्क्वायर कितना होता है, 50 का डबल 100 होता है ना, तो 104 होना चाहिए, ठीक है। और इसको माइनस कर दो पावर को, 9 में से 4 5 2, 10 की पावर 25 आ जाएगा। Agra is the right answer, check कर लो, आ गया सबका, क्या बात है, बहुत बढ़िया, ऐसे ही चलते जाओ यार, मजा आ जाएगा, बहुत बढ़िया। क्लियर है मामला, very very good, very very good. चलो भैया अब अपन आगे चलते हैं अगले टॉपिक पर, या एक, एक और कर लो, एक और कर लो, एक और 2014 का, चलो फटाफट से। क्या कहना है, for the reaction SO2 plus half O2, यहां वन बाई टू है, हाफ O2 क्या बन रहा है, SO3, KP equal to KC RT की power X, where the symbols have usual meaning, वो तो आप जानते ही हो। एक्स बताना है, बताओ जरा क्या है, डेल्टा एनजी तो पूछा है यार आपसे, वही तो एक्स है। देखो इतने आसान सवाल आते हैं। क्या है, 1 माइनस इधर क्या वन प्लस वन बाई टू क्या आ जाएगा, थ्री बाई टू, तो one minus three by two कितना है, minus one by two. Badlapur is the right answer, Badlapur is the right answer, check कर लो, एकदम सही है, बहुत बढ़िया अंकल, वेरी नाइस। अगला सवाल चलो फटाफट से, एजी प्लस प्लस अमोनिया ऐसा बन रहा है और AgNH3 प्लस प्लस अमोनिया ऐसा बन रहा है। K1 K2 गिवन है आपको, the formation of the constant बताना है ये। इसका मतलब पता है क्या करना है, तुम्हें इसका फॉर्मेशन करना है, तो Ag प्लस प्लस दो अमोनिया क्या बनेगा बेटा, इससे क्या बनेगा, इससे AgNH3 होल ट्वाइस प्लस। अब मुझे बता दो जरा, ये इक्वेशन नंबर 1, ये 2, ये 3, क्या करना चाहिए? दोनों को ऐड कर दो, ये कट जाएगा, देखो दोनों को ऐड करोगे ये कट जाएगा और ये इक्वेशन बन गई, मतलब K1 वन इंटू के टू, के थ्री क्या आ जाएगा, K one into K two, K one कितना है 3.5 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री इंटू के टू कितना है ऐसा। क्लियर, मल्टीप्लाई कर लेना, आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है, क्लियर एकदम, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, मल्टीप्लाई कर लेना। चलें आगे बढ़े।
आगे बढ़े क्या? चलो भाई अपन वहीं चलते हैं थ्योरी वाले पोर्शन पर, फिर वापस आएंगे, फिर करेंगे क्वेश्चन। चलो भाई कहां थे, कहां थे? हाँ, Factors affecting K पढ़ा दिया मैंने आपको ये। अब चलते हैं D.O.D पर, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पर, ठीक है, ध्यान से देखना जरा बेटा। D.O.D का मतलब क्या होता है ये समझ लो जरा। D.O.D डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होता है number of moles of, number of moles dissociated, ठीक है, और हम डिसोसिएशन किसका निकालते हैं? रिएक्टेंट का, है ना। Number of moles dissociated divided by, divided by number of moles dissociated divided by initial moles taken, initial moles taken. क्या मतलब हुआ इसका? जितने मोल चले गए वो ऊपर और जितने थे वो नीचे। ध्यान से सुनना जरा, अलग अलग केसेस में बना के आपको बता देता हूं कैसे। केस वन ले रहे हैं, देखना, अगर ए से बी दे रखा है और इनिशियल मोल इसके दे रखे हैं दो, ठीक है, इनिशियल मोल दो, तो स्टार्टिंग में हम क्या मान के चलते हैं, ये नहीं है, सिर्फ रिएक्टेंट है। मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या लिखूंगा देखना, दो में से एक्स कम कर दो, है ना, एक्स कम कर दो, ध्यान रखना, और मल्टीप्लाई कर दो किससे, कोफिशिएंट जो यहां पर लगा है, क्या लगा है, वन, ठीक। अब जितना यहां पर, जितना यहां पर निकल रहा था, कितना निकल रहा था एक्स, उतना ही यहां ले जाओ, तो एक्स इंटू इसका कोफिशिएंट कर दो वन, तो ये कम हो जाएगा और ये बढ़ने लगेगा। अब मुझे D.O.D निकालनी है यहां से, क्या D.O.D क्या आ जाएगा, कितना कम हुआ, एक्स इंटू वन मतलब एक्स, कितना था दो, एक्स बाई टू आ जाएगा D.O.D, ठीक है, ध्यान से देखते जाना। अगला केस मान लो ऐसा लिखा है, मान लो ऐसा लिखा है ए से बी, या टू ए कर दिया मैंने और यहां थ्री बी कर दिया, एन आई दे रखा है मुझे यहां पर सपोज पांच, ये जीरो है। इक्विलिब्रियम पे क्या लिखूंगा बताओ जरा, बोलो बोलो बोलो, पांच में से कितना कम कर दूंगा बेटा, टू एक्स, ठीक है, और यहां कितना बनेगा थ्री एक्स, ऐसा। तो D.O.D क्या आ गई इसकी, D.O.D ऑफ ए क्या आ गई आपकी, टू एक्स बाय फाइव। इस तरीके से लिखना है, समझ रहे हो बात को, ठीक। एक और देखो केस थ्री, अगर मान लो ऐसा लिखा है टू ए प्लस बी, इससे बना रहे हो आप सी प्लस टू डी, ठीक, ध्यान से देखना जरा। अगर मैंने इसके तीन मोल ले लिए, इसके दो मोल ले लिए, स्टार्टिंग में ये जीरो जीरो इनिशियल मोल है, इक्विलिब्रियम पर क्या लिखूंगा बोलो, तीन में से कितना कम कर दूंगा बताओ, तीन में से कितना कम कर दूंगा दो एक्स, और दो में से कितना कम कर दूंगा एक्स, ये कितना बनेगा एक्स और ये कितना बनेगा टू एक्स। जो भी कोफिशिएंट है उससे मल्टीप्लाई कर देना एक्स में, ठीक है, क्लियर। तो यहां पर D.O.D क्या आ जाएगी इसकी, D.O.D ऑफ ए आ जाएगी बेटा टू एक्स बाई थ्री, और D.O.D ऑफ बी आ जाएगी आपकी एक्स बाई टू। इस तरीके से लिखना है आपको D.O.D, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
तो ऐसे लिखते हैं अपन D.O.D. समझ गए बात को? तीन एग्जांपल मैंने बता दिए, अच्छा लगेगा आपको। ठीक, क्लियर है? आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, जल्दी बताओ फटाफट से, क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? बहुत बढ़िया, वेरी नाइस बेटा, जुड़े रहना एंड तक, सब सिखा ले जाएँगे। चलो भाई सवाल कर लो जरा। If 3 moles of PCl5 is dissociated according to the reaction, और रिएक्शन दे रखी है, फाइंड D.O.D. चलो बताओ जरा, ये आपको रिएक्शन दे रखी है, D.O.D निकालना है, जल्दी से बोल दो। ठीक है, ये बताओ D.O.D क्या होगी, जल्दी बोलो। इसके कितने मोल हैं? 3 मोल। ठीक, इनिशियल कितने ले लें? 3, ये 0 0। मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या लिखूँगा? 3 में से एक्स कम कर दें, यहां एक्स और यहां एक्स, D.O.D क्या आ जाएगी बेटा? कितना टूटा? एक्स, कितना था? 3, एक्स बाई 3। ठीक है, क्लियर है एकदम, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, 5 mole SO3 dissociated according to the reaction, 2 times SO3 क्या बनेगा? 2 टाइम्स SO2 plus O2, क्या है ये बेटा? गैस, क्या बेटा? गैस, गैस, गैस। आ जाओ जरा फटाफट से। 5 मोल, ये कितना? 0 0, इनिशियल हो गए, मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या आ गए? 5 में से 2x कम किया, यहां 2x बना, यहां x। बताओ D.O.D क्या होगी? Two x by two x by five. Check कर लो जरा एक बार, क्लियर है एकदम? क्लियर है? बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, क्लियर है, क्लियर है एकदम। तो इस तरीके से हम D.O.D निकाला करते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सबका आंसर आ रहा है, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। आगे बढ़े, अब मैं आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन बता देता हूं कैसे सवाल होते हैं। ठीक है, D.O.D का इस्तेमाल करके हम Kp Kc निकाला करते हैं। ध्यान से देखना जरा, सवाल पढ़ो जरा। 2 moles of A2 and 2 moles of B2 are mixed in a flask of volume 1 liter. If at equilibrium 0.5 moles of A2 are obtained, ठीक है, 0.5 moles of A2 are obtained, find Kc। तो अब आप जरा ध्यान से देना, देखना, A2 plus B2, ठीक, A2 plus B2, ठीक है, इसके कितने मोल हैं? 2, ठीक, इसके कितने मोल हैं? 2, और इससे AB बना लो आप, है ना, इक्वेशन आप लिख लेना पहले ही, A2 plus B2 से AB बन रहा है, और ये क्या होगा? 0। 2 में से कितना कम कर दूँ? X, 2 में से कितना कम कर दूँ? X, यहां कितना बनेगा? 2x, ये इनिशियल और ये इक्विलिब्रियम पर। ठीक है, अब आपसे बोल रहे हैं क्या, 0.5 मोल्स ऑफ A2 ऑब्टेन हो रहे हैं, तो A2 कितना है? 2 माइनस एक्स कितना है? 0.5, तो X कितना आ गया यहां से? 1.5, ठीक है, 1.5, तो मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या आ जाएँगे? 2 माइनस 1.5, Two minus one point five, two into one point five, सही है। टू माइनस वन पॉइंट फाइव क्या आ गया, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फाइव इंटू टू कितना हो गया, तीन। ये मोल्स आ गए। अब तुम कॉन्सेंट्रेशन निकालो, क्या आएगा, वॉल्यूम वन लीटर है तो मोल और कॉन्सेंट्रेशन तो सेम ही होंगी ना, डिवाइड बाय वन करके लिखना चाहो तो लिख सकते हो, लेकिन सेम ही रहेगा ये तो। अब कॉन्सेंट्रेशन आ गई, केसी लिख देना। कैसे लिखोगे केसी, आ जाओ, थ्री का square divided by point five into point five, ठीक है, चेक कर लो, थर्टी सिक्स आ रहा होगा, ठीक है। बहुत आसान है, बहुत आसान है भैया। इसके मोल दो थे, इसके दो थे, इसके जीरो थे, दो में से एक्स कम किया, दो में से एक्स, टू एक्स, मोल्स निकाल लिए भाई, आपको दे रखा था ना पॉइंट फाइव ए टू के बच्चे, है ना, उतने ऑब्टेन हो रहे हैं। क्लियर? आगे आंसर, आगे आंसर, आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, चलो भाई बहुत सही। अब हम आगे चलते हैं, अगला सवाल आपका इंतजार कर रहा है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, ये आपको इक्वेशन दे रखी है, ठीक है, H two plus C O two क्या बन रहा है, H two O plus C O, K दे रखा है इसका चार, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, इसका डेल्टा एन जी क्या है, इसका डेल्टा एन जी जीरो है, तो के को तुम केसी ले सकते हो ना, तो यहां के दिया है मतलब केसी ले लो। Initially point eight moles of H two and point eight moles of C O two are injected, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, मैं इक्वेशन लिख रहा हूं, बिल्कुल बेटा सेट प्रोसीजर होता है, आपको इसके अलावा और कोई प्रोसीजर अपनाना ही नहीं है, सभी लोग ऐसे ही करते हैं ना, तो आपको भी ऐसे ही करना है, बिल्कुल सेट प्रोसीजर है। ध्यान से देखना जरा, इनिशियल मोल कितने कितने हैं बताओ जरा, पॉइंट एट एच टू के हैं और सीओ टू के कितने हैं, पॉइंट एट। स्टार्टिंग में ये जीरो जीरो, एकदम सेट प्रोसीजर है, ठीक है। इक्विलिब्रियम पर कितने आएंगे, point eight minus x, point eight minus x, ये एक्स और ये एक्स, सही बात है, देख लो, चेक कर लो, सही लिखा है, ठीक है। तो जब मैंने ये लिख दिया तो ये क्या आ गए आपके इक्विलिब्रियम मोल्स आ गए। अब तुम्हें केसी कितना दे रखा है, चार। अब मुझे एक बात बताओ, अगर डेल्टा एनजी जीरो है तो क्या वॉल्यूम का फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आप सीधे मोल के फॉर्म में भी केसी लिख सकते हो, कब? जब डेल्टा एनजी जीरो है। If delta NG zero, if delta NG zero, तो केसी को मैं क्या लिख रहा हूं, मोल के फॉर्म में लिख देता हूं। क्या क्या लिख रहा हूं मैं, x square upon point eight minus x का होल स्क्वायर। देखो x into x upon point eight minus x और पॉइंट एट माइनस एक्स दो बार है, ठीक। केसी कितना दिया है, चार, तो यहां से x upon point eight minus x का होल स्क्वायर, यहां से x निकाल लोगे आप, बता दो कितना आ रहा है, सॉल्व कर लो इसको थोड़ा सा, अंडर रूट ले लो, दो आ जाएगा, x upon point eight minus x, तो ये हो गया one point six minus two x is equal to x, तो three x is equal to one point six, तो x क्या आ गया वन पॉइंट सिक्स बाय थ्री। मुझे क्या निकालना है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सीओ, एक्स ही है, ठीक है, तो one point six by three is the answer. Check कर लेना जरा एक बार।
ठीक है, क्लियर है एकदम, एकदम सेट प्रोसीजर है बेटा, है ना। चलें आगे बढ़े, एकदम सेट प्रोसीजर है, ठीक, आगे बढ़े। अगर इसी सवाल में केपी बोल देते तो डेल्टा एन जी जीरो है, केपी इक्वल टू केसी, ठीक। चलो भाई बहुत बढ़िया, अगला सवाल आपके इंतजार में, आ जाओ जरा, क्या कह रहे हैं, ए प्लस बी से C plus D, initially A and B are taken in is equal amount but at equilibrium concentration of D will twice that of A. ध्यान सुनना, ए प्लस बी ये सभी गैस हैं, गैस कर लेना यहां पर, गैस लिख नहीं पाए, गैस हैं ये, ध्यान से देखना जरा, ये सभी गैस हैं। तो A gas plus B gas क्या है, C gas plus D gas. ध्यान से देखो, initially A and B are taken in equal amount, तो मैंने ये मान लिया कि इनिशियली इक्वल अमाउंट, तो ए ए ले लिया मैंने initial, A mole A mole है ना, ये जीरो जीरो। एट इक्विलिब्रियम क्या लिखूंगा, A minus X, A minus X, ये एक्स और ये एक्स, सही बात है, दोनों के ए थे ना, एक्स कम कर दिए उसमें से, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, ए और बी सेम है, अब equilibrium concentration of D will twice that of A, equilibrium concentration of D will twice that of A, और डेल्टा एन जी तो जीरो है, तो वॉल्यूम तो वैसे ही घटेगा, तो अपन एक काम करते हैं, मोल ही बराबर कर देते ना, क्या X is equal to twice that of A, twice that of A, ऐसा। तो यहां से ए और एक्स का Relation आ जाएगा तुम्हारा। आ जाओ जरा, क्या है यहां से निकालो, X is equal to two A minus two X, तो यहां से थ्री एक्स आ गया आपका कितना, टू ए, तो एक्स कितना आ गया, two A by three, two A by three, ठीक है। तो एक्स यहां पुट कर रहा हूं तो मोल सेट इक्विलिब्रियम क्या आ गया, A minus two A by three, सही है, A minus two A by three, two A by sorry हाँ टू ए बाय थ्री, सही है सही है, टू ए बाय थ्री, तो ये क्या हो गया, A by three, A by three, two A by three, two A by three, equilibrium के मोल। अब यहां से तुम के लिख लो, क्योंकि डेल्टा एन जी तो जीरो है ना इसका, के लिख लो, क्या आएगा, टू ए बाई थ्री का whole square upon A by three का होल स्क्वायर। चेक कर लो जरा, चार आएगा। क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, सही जा रहे हो एकदम, चलते जाना ऐसे ही, चलते जाना ऐसे ही, बहुत बढ़िया बेटा, ऐसे ही आएगा आंसर। हो गया क्लियर है एकदम। चलो अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। 9.2 gram of N2O4 is taken in the closed vessel 1 litre, है ना, and heated till the following equilibrium is achieved. At equilibrium 50% N2O4 is dissociated, find Kc। ध्यान से देखना जरा, मेरे पास रिएक्शन क्या दे रखी है, N2O4, ठीक है, क्या बना रहे हैं बेटा इससे, NO2। अब मुझे एक बात बताओ, 9.2 ग्राम N2O4 के मोल निकाल देना जरा फटाफट से। बेटा वॉल्यूम इसलिए नहीं लिया क्योंकि पिछले क्वेश्चन में डेल्टा एन जी जीरो था ना, आगे इधर आओ जाए, इस वाले सवाल पे आओ, है ना, क्या कहना है इसमें बताओ। 9.2 ग्राम, 9.2 ग्राम ऑफ N2O4, ठीक है, 9.2 ग्राम के मोल कितने आ जाएंगे, N2O4 का मॉलिक्यूलर वेट 92 है ना, तो 0.1 मोल।
ठीक है, ये क्या है, जीरो, इनिशियल हो गए। मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या लिखूँगा, बोलना जरा बेटा, पॉइंट वन माइनस एक्स, और ये क्या लिखूँगा, टू एक्स। अब तुमसे क्या बोला है, fifty percent N two O four, इसका मतलब x by point one D O D कितना है, फिफ्टी परसेंट मतलब हाफ, तो एक्स क्या आ गया, पॉइंट वन बाई टू, यही आएगा, बहुत बढ़िया। तो ये आ जाएगा point one minus point one by two, और ये क्या आ गया, two into point one by two, सही है। और point one minus point one by two, ये पॉइंट वन बाई टू ही आ जाएगा, और ये कितना हो गया, पॉइंट वन, ये क्या आ गया, इक्विलिब्रियम पर मोल। क्या निकालना है, केसी निकालना है, वॉल्यूम दे रखा वन लीटर, तो कॉन्सेंट्रेशन निकाल लो, वॉल्यूम वन लीटर ही है तो डिवाइड करोगे तो भी सेम ही आएगा। केसी आ गया तुम्हारा क्या, पॉइंट वन का whole square divided by point one by two, ये आएगा आपका आंसर। चेक कर लो जरा, चेक कर लो, सही है, सही है एकदम सही है, क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। ऐसे निकालना है, निकाल ही लोगे अब तो, क्या बचा। चलो अभी अपन वापस आएँगे, आगे बढ़ते हैं। D.O.D पर बेस्ड क्वेश्चन मैंने करा दिए। चलो भाई ये टॉपिक हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब हम चलते हैं बेटा Le Chatelier principle पर चलते हैं, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना। Le Chatelier principle क्या कहता है, बहुत आसान है, जो भी आप काम करो उसका उल्टा करना। जीवन में भी तो ऐसे ही करते हो, घर वाले बोलते हैं पढ़ो तो पढ़ते नहीं हो, है ना, हम बोलते हैं क्वेश्चन करो तो करते नहीं हो। If a chemical reaction is at equilibrium and experiences a change in pressure, temperature or concentration of product or reactant, the equilibrium shift in the opposite direction to offset the change. मतलब जो भी आप चेंज कर रहे हो उसका उल्टा सोचना है, जो भी आप चेंज कर रहे हो उसका उल्टा सोचना है। कैसे सोचना है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ऐसे सोचना है, ठीक है। जो भी आप कर रहे हो उसका उल्टा सोचना है, ठीक है। कैसे सोचना है, ऐसे ध्यान से देखना जरा क्या कह रहा हूँ मैं। इफेक्ट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, ठीक, मेरे पास कोई रिएक्शन है आर से पी, मेरे पास कोई रिएक्शन है आर से क्या बन रहा है, पी बन रहा है। ध्यान से देखते जाना। अगर मैं आपसे बोलूं क्या कि बेटा रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ाइए, मतलब बढ़ा दी, रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दी, आर से पी पहले से ही इक्विलिब्रियम पर था, आपने डिस्टर्ब कर दिया। कैसे डिस्टर्ब कर दिया? रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी। तो अब उल्टा सोचो, क्या करना है बेटा, कम करना है। और कम कब होगी? जब ये कंज्यूम होगी। और कंज्यूम किस डायरेक्शन में होगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो Le Chatelier से हमें डायरेक्शन ऑफ इक्विलिब्रियम के बारे में पता चलता है। क्लियर एकदम? क्लियर एकदम, बहुत बढ़िया। अगला बताना।
अगर मैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट को क्या कर दूं बेटा, कम कर दूं, बोलना कम कर दूं। अगर मैंने कुछ रिएक्टेंट के मोल निकाल लिए तो अब इसे बढ़ाना है, उल्टा सोचना ना, अब इसे बढ़ाना है, बढ़ेगा कब? जब ये बनेगा, और बनेगा किस डायरेक्शन में? बैकवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, तो बैकवर्ड हो जाएगा। क्लियर है एकदम? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ध्यान से देखना जरा, और आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को, प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दिया, बढ़ा दिया, चलो बढ़ा दिया। अगर मैंने प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी, मतलब मैंने प्रोडक्ट के कुछ मोल डाल दिए, तो इसे कम करना है। कम कब होगा? जब कंज्यूम होगा, और कंज्यूम कब होगा? बैकवर्ड डायरेक्शन में होगा ना, इसका मतलब ऐसा ऐसा। क्लियर है एकदम? बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगर मैं आपसे पूछूंगा क्या कि अंकल प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को मैंने क्या कर दिया, कम कर दिया, तो बताइए कहां जाएगी डायरेक्शन। अगर प्रोडक्ट के मोल निकाल लिए तो इसे बढ़ाना है, बढ़ेगा कब? जब ये बनेगा, और बनेगा किस डायरेक्शन में? फॉरवर्ड डायरेक्शन में, सही है ना? इस तरीके से खेल हो जाएगा आपका, ठीक, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो ये हो गया आपका कॉन्सेंट्रेशन का इफेक्ट। आगे बढ़ो, अगला है इफेक्ट ऑफ प्रेशर। ध्यान से देखना जरा, इफेक्ट ऑफ प्रेशर पर ध्यान देना, ध्यान देना, इधर देखो, इधर इधर जाना नहीं कहीं, इधर देखो। अगर मैं आपके सामने कोई एक ऐसी ही रिएक्शन ले लूं, ठीक है, मैं इससे समझा देता हूं, चलो N two plus three H two, क्योंकि यहां मोल मोल खेलना पड़ेगा ना, इसलिए आप यहां पे ऐसी रिएक्शन ले लो। इससे बन रहा है two N H three gas, gas, ध्यान रखना सॉलिड अगर कभी आ गया तो Le Chatelier सॉलिड के लिए नहीं लगता, ध्यान रखिएगा, है ना। चलो भाई ध्यान से देखना, अगर मैं आपसे बोलूं मैंने प्रेशर बढ़ा दिया, ठीक है, मैंने प्रेशर बढ़ा दिया, तो मुझे एक बात बताओ, प्रेशर बढ़ाया तो PV equal to NRT में अगर V और T कांस्टेंट कर दूं तो pressure is directly proportional to moles, तो प्रेशर बढ़ाने पर मोल भी तो बढ़ गए, प्रेशर बढ़ाने पर भैया मोल भी तो बढ़ गए। ये तुम्हारा एक्सटर्नल इफेक्ट है, ये तुम्हारा एक्सटर्नल इफेक्ट है, तुमने डाला ये। अब उल्टा सोचो, मोल बढ़ गए, कम करने हैं, कम किस डायरेक्शन में हो रहे हैं वो रिएक्शन से देख के बताना पड़ेगा, इसलिए मैंने रिएक्शन ली। बताओ यहां कितने मोल हैं, तीन प्लस एक कितना होता है? अरे भाई बचपन से चार, और यहां कितना है दो। अब मुझे बताना, प्रेशर बढ़ाया था, मोल बढ़ गए थे, रिएक्शन वहां जाएगी जहां मोल क्या होंगे, कम होंगे, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन। कहां जाएगी? Forward direction. क्लियर है एकदम? क्लियर है बेटा? जल्दी फटाफट से बोल दो, क्लियर है?
क्लियर है? बहुत सही जा रहे हो। चलो इफेक्ट ऑफ प्रेशर हो गया। अब अगर, अरे यार अब उल्टा क्या ही लिखे, <laughs> प्रेशर कम कर दो मोल कम हो जाएंगे, रिएक्शन में आ जाएगी जहां मोल बढ़ेंगे, तो बैकवर्ड कर देना। चलो लिखना चाहो तो लिख लो, ठीक है। अगर प्रेशर कम कर दिया मोल कम हो जाएंगे, रिएक्शन वहां जाएगी जहां मोल बढ़ेंगे। क्या है इसमें, उल्टा ही करना है, ठीक है। आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। अगला ध्यान सुनना, टेम्परेचर। बेटा टेम्परेचर को मैं कुछ अलग तरीके से कनेक्ट करके समझाता हूं, ध्यान से देखना जरा कैसे। अगर मेरे पास आर को मैं हीट दे रहा हूं, आर को मैं हीट दे रहा हूं, तो क्या बन रहा है? प्रोडक्ट बन रहा है, सही है। और एक ऐसा भी तो हो सकता है आर से पी बने और हीट निकले। बताओ कौन सी एंडो कौन सी एक्सो, बोलो कौन सी एंडो कौन सी एक्सो है? ये वाली है बेटा एंडोथर्मिक और ये वाली क्या है बेटा? एक्सोथर्मिक, सही है। अब ध्यान देना जरा, ये एंडो है ये एक्सो है, बहुत ध्यान से देखेंगे। अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ाया, अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ाया तो मुझे एक बात बताओ, अगर टेम्परेचर मैंने बढ़ा दिया तो हीट दे दिया, आप ऐसे कनेक्ट करो जल्दी हो जाएगा क्वेश्चन। अगर टेम्परेचर बढ़ा दिया तो हीट दे दी, हीट किसे मिली? रिएक्टेंट को मिली, और रिएक्टेंट हीट लेकर क्या बनाएगा? प्रोडक्ट बनाएगा। मतलब रिएक्शन कहां जाएगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। ऐसे कनेक्ट कर लो जल्दी हो जाएगा, ठीक है। अगला बताना, अगर टेम्परेचर कम किया, मैंने कुछ हीट निकाल ली, और हीट निकाल ली तो हीट बनाओ, बनेगी कब? जब ये प्रोड्यूस होगी, और प्रोड्यूस किस डायरेक्शन में? बैकवर्ड डायरेक्शन में। ऐसा इस तरीके से, बहुत आसान है, ठीक है। अगला, अगर मैंने यहां टेम्परेचर बढ़ा दिया, अगर मैंने यहां टेम्परेचर बढ़ा दिया, बोलो अगर मैंने यहां टेम्परेचर बढ़ा दिया तो रिएक्शन कहां जाएगी? बोलो टेम्परेचर बढ़ाया, हीट दे दी, किसे मिल रही है? प्रोडक्ट को। प्रोडक्ट हीट लेके क्या बना रहा है बेटा? रिएक्टेंट ही तो बना रहा है, मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन। अगर मैंने टेम्परेचर कम कर दिया, हीट निकाल ली, हीट बनानी है, कब बनेगी? जब फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाओगे। ऐसा क्लियर है? तो आप ऐसे हीट से कनेक्ट करके जल्दी बना सकते हो। क्लियर? बहुत सही। तो इस तरीके से आप कनेक्ट करोगे, आपको अच्छा लगेगा जीवन में। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, जल्दी फटाफट से। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कैटलिस्ट पे चलते हैं। कैटलिस्ट क्या करता है? Does not affect the equilibrium, does not affect the equilibrium. Equilibrium को अफेक्ट नहीं करता, लेकिन हां फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों की ही एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है या रेट को बढ़ा देता है, दोनों की, है ना, ध्यान रखना। Does not affect the equilibrium. अगला, अगर मैं आपसे बोलूं at constant pressure inert gas मिला रहा हूं और कांस्टेंट वॉल्यूम, ध्यान से देखना, कांस्टेंट प्रेशर पर अगर मैं इनर्ट गैस को मिला रहा हूं, मेरे पास, ध्यान सुनो, मेरे पास एक मेरे पास एक बलून है, ठीक है, मेरे पास एक बलून है और इसमें एक झमाझम रिएक्शन चल रही है N two plus three H two, और इससे क्या बन रहा है बेटा, टू एन एच थ्री, ठीक है। मेरे पास एक बलून है और इसमें एक झमाझम रिएक्शन चल रही है, ये वाली, ध्यान से देखना, ठीक है, ये सभी गैस हैं, ठीक। अब अगर मैंने इसमें इनर्ट गैस मिला दी, ठीक, ध्यान सुनना, पहले इसका टोटल प्रेशर, टोटल प्रेशर 10 एटीएम था, टोटल 10 एटीएम था सभी गैसेस का, मान लिया मैंने, ठीक। अब मैंने इसमें क्या करा बेटा, इनर्ट गैस मिला दी, ठीक है, अब मैंने इसमें इनर्ट गैस मिला दी। अगर मैंने इसमें इनर्ट गैस मिला दी तो क्या होने वाला है, ये तो रिएक्शन चल ही रही थी, N two plus three H two से टू एन एच थ्री, देखना ध्यान से, ठीक। इनर्ट गैस मैंने हीलियम और डाल दी इसमें, ठीक है, बहुत ध्यान सुनना। यहां 10 एटीएम था, इनर्ट गैस मिला दी, मुझे एक क्या लिखा है यहां, कांस्टेंट प्रेशर, तो प्रेशर तो मुझे 10 एटीएम ही रखना है। अगर प्रेशर मुझे 10 एटीएम ही रखना है, इनर्ट गैस तुमने मिला दी, तो ध्यान से सुनना, इनर्ट गैस भी तो कुछ प्रेशर रखेगी अपने पास। मान लो इसने प्रेशर रखा 2 एटीएम, 2 एटीएम, तो इसका टोटल प्रेशर क्या हो जाएगा, इसका टोटल प्रेशर क्या हो जाएगा, 8 एटीएम, तभी तो टोटल 10 हो रहा है। इसका मतलब रिएक्शन का, रिएक्शन में इन्वॉल्व N two H two ammonia का टोटल प्रेशर 10 था और 10 से अब क्या हो गया 8, किसकी वजह से, इनर्ट गैस के आने की वजह से। इसका मतलब तुमने क्या करा, प्रेशर को डिक्रीज कर दिया। तो ये पता है कौन सा वाला केस हो गया, ये तुम्हारा केस हो गया ये वाला, ध्यान से देखना, ये वाला प्रेशर को डिक्रीज कर दिया, ठीक है, प्रेशर डिक्रीज कर दिया तो मोल क्या हो गए, कम हो गए, तो रिएक्शन कहां जाएगी, जहां मोल बढ़ेंगे। ये तुम्हारा क्या हो गया, एक्सटर्नल इफेक्ट। तो जहां मोल बढ़ेंगे, मोल कहां बढ़ रहे हैं बताओ इस रिएक्शन में, इसके टोटल 4 थे, इसके 2 थे, मोल कहां बढ़ रहे हैं, बैकवर्ड, तो रिएक्शन कहां जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में। समझे बात को, बिल्कुल सही है, बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो inert gas at constant pressure मिलाने का मतलब यह है कि प्रेशर को क्या कर दिया तुमने, डिक्रीज कर दिया, ठीक है। Inert gas at constant pressure मिलाने का मतलब यह है कि प्रेशर डिक्रीज कर दिया, और प्रेशर डिक्रीज कर दिया तो आगे कहानी आपको पता है, इफेक्ट ऑफ प्रेशर में पढ़ रखा है, ठीक है। मोल कम हो जाएंगे, रिएक्शन वहां जाएगी जहां मोल बढ़ेंगे। कांस्टेंट वॉल्यूम है बेटा, वॉल्यूम अगर कांस्टेंट है तो कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा, तो क्या लिखूंगा मैं, does not affect the equilibrium, does not affect the equilibrium, ठीक है, जैसे कैटलिस्ट का फैक्टर था वैसे इसका। क्लियर, चलो भाई बहुत बढ़िया। तो ये कहानी थी इसकी, और देख लेते हैं और कौन सा, बस हो गए यही फैक्टर थे। अब हम करेंगे सवाल, आ जाओ जरा यहां पर।
आ जाओ जरा यहां पर फटाफट से तीन क्वेश्चन करा देता हूं, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं। आ जाओ, इसमें N2 बढ़ा रहे हैं, बताओ अगर मैं N2 की कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दूं कहां जाएगी बोलो? अगर N2 की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दें तो कहां जाएगी? अरे भाई जल्दी इधर देखो भाई, अभी जोश ठंडा हो गया इतनी जल्दी इधर आओ। N2 की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी कहां जाएगी बताओ? अगर N2 बढ़ा दिया तो रिएक्टेंट बढ़ा दिया, रिएक्शन कहां जाएगी? इसको कम करना है फॉरवर्ड डायरेक्शन, ठीक। मान लो O2 को कम कर दिया, बताओ O2 कम कर दिया, बोलो O2 कम कर दिया, निकाल लिया O2, तो रिएक्शन कहां जाएगी? बैकवर्ड डायरेक्शन में, O2 बढ़ाना है ना, ठीक, बहुत बढ़िया। अगर मैंने टेम्परेचर को बढ़ा दिया, ठीक है, कुछ ऐसी डिफरेंट रैंडमली क्वेश्चन ले रहा हूं, कुछ भी आ सकता है एग्जाम में। टेम्परेचर बढ़ा दिया, बताओ क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ाया तो हीट दे दी, हीट मिली इसको, तो ये क्या बनाएगा? प्रोडक्ट, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन, ठीक। अगला, अगर मान लो प्रेशर को कम कर दिया, प्रेशर को कम कर दिया, प्रेशर कम होते हैं तो मोल्स भी कम होते हैं, रिएक्शन, ये आपका एक्सटर्नल इफेक्ट है, रिएक्शन वहां जाएगी जहां मोल बढ़ रहे हो, तो मोल तो कहीं नहीं बढ़ रहे, यहां भी दो हैं और यहां भी दो हैं, does not affect, does not affect the equilibrium, ठीक है, क्लियर। ऐसे आएंगे और भी इसमें वेरिएशन हो सकते हैं। आ जाओ इधर कर लेते हैं कुछ क्वेश्चन। इस वाले मान लो मैंने ऐसा कर दिया, टेम्परेचर को कम कर दिया, बताओ क्या होगा? टेम्परेचर कम कर दिया, डेल्टा एच इसका पॉजिटिव है, डेल्टा एच पॉजिटिव का मतलब तुम किसको हीट दे रहे हो? इसको हीट दे रहे हो। अगर टेम्परेचर कम कर दिया तो हीट निकाल ली, हीट बनानी है, बनेगी कब? बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो रिएक्शन कहां जाएगी? बैकवर्ड, ठीक। अगला देखो, inert gas at constant pressure, inert gas at constant pressure, बताओ जरा फटाफट से क्या होगा? Inert gas at constant pressure मिलाने का मतलब ये है कि क्या कर रहे हो? प्रेशर डिक्रीज कर रहे हो रिएक्शन का, और प्रेशर डिक्रीज होते हैं तो मोल डिक्रीज, रिएक्शन कहां जाएगी? इसका उल्टा सोच लो, जहां मोल बढ़ेंगे, यहां कितने मोल हैं? एक, यहां दो, कहां जाएगी? Forward direction. क्लियर? इस तरीके से। अगला इसमें और कर लेते हैं, मान लो ये लिखा है, ठीक है, यहां तुमने, यहां तुमने इनर्ट गैस मिला या ऐसा बोल दिया बाय एडिंग कैटलिस्ट, बताओ जरा क्या होगा? बाय एडिंग कैटलिस्ट, बोलो क्या होगा? सीधा सीधा नो इफेक्ट, ठीक। एक और बता दो, अगर अमोनिया को बढ़ा दिया, मतलब डिफरेंट वेरिएशन हो सकते हैं ना, चलो अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी, क्या होगा बताओ? अमोनिया बढ़ा दिया तो रिएक्शन कहां जाएगी? इसको कम करने की तरफ, तो बैकवर्ड, ठीक। मान लो H2 को तुमने बढ़ा दिया, H2 बढ़ाया, इसको कम करना है जब ये कंज्यूम होगा, फॉरवर्ड, बहुत सिंपल है। टेम्परेचर को तुमने कम कर दिया, बताओ। अब ध्यान सुनना, यहां माइनस हीट लिखा है ना, तो इसको तुम उधर ले जाओ तो ये क्या बन जाएगा? प्लस हीट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? प्लस हीट बन जाएगा। टेम्परेचर कम करा, हीट तुमने निकाल ली, रिएक्शन कहां जाएगी? हीट बढ़ाने के लिए, तो फॉरवर्ड डायरेक्शन।
बात समझ में आई? बात समझ में आई? एक बच्चा कह रहा है एक्सटर्नल प्रेशर तो कांस्टेंट है। बेटा ये जो प्रेशर है ये रिएक्शन का होता है, ध्यान रखना, ये रिएक्शन मिक्सचर का प्रेशर के बारे में बात कर रहे हैं हम, ठीक है। क्लियर? समझ गए बात को? ऐसे लगा देना, अब आंसर आ जाएगा, है ना। डिफरेंट वेरिएशंस के साथ मैंने करवा दिया आपको। क्लियर है बेटा? क्लियर है? यस सर। अब आगे बढ़ते हैं। Relation between D.O.D and vapour density, direct formula लिख रहा हूं मैं, है ना। D.O.D वेपर डेंसिटी का क्या होता है? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अगर अल्फा बोलता हूं तो D minus D upon D into N minus one. अगर मैं रिएक्शन ऐसे लेके चलूं कि एक रिएक्टेंट था, एक ही मोल था इसका, और इससे एन मोल प्रोडक्ट बन रहे हैं, एक रिएक्टेंट का एक ही मोल और एन मोल प्रोडक्ट बन रहे हैं, तो ऐसा होता है। अब ये कैपिटल डी क्या है? ये है vapour density of reactant, vapour density of reactant. Small D क्या है? Vapour density of the mixture, of equilibrium mixture, ठीक। और अल्फा क्या है? ये D.O.D है, ठीक है। और एन क्या है? Number of moles of product. तो एन कैसे निकालते हैं अभी बताऊंगा, पहले आप ये नोट कर लो, ठीक है। एन कैसे निकालना है वो बताऊंगा, ठीक। चलो भाई बहुत बढ़िया, चलें आगे, चलें आगे, जल्दी बोलो, आगे बढ़े। चलो भाई देख लिया इसको। अब मैं सिग्निफिकेंस ऑफ एन बता रहा हूं कैसे निकालना है, बहुत ध्यान से देखना। अगर मेरे पास ऐसा दे रखा है PCl5 इससे दे रखा है, ठीक है, PCl3 और Cl2। अब देखो जरा, एक मोल एक ही रिएक्टेंट यहां लेना है, ठीक है, और इस तरफ से एन निकालते हैं तो एन क्या हो जाएगा यहां, इसका कोएफिशिएंट 1 और इसका कोएफिशिएंट 1, ये आएगा ऐसा, ठीक है। और ये ध्यान रखना, ये जो इक्वेशन है ये n not equal to 1 होना चाहिए यहां पर, तभी वैलिड है ये, ठीक है। अगला देखना जरा, अगर मैं आपसे बोलूं, अगर मैं आपसे बोलूं अमोनिया से बन रहा है half N two plus three by two H two, three by two H two, बताओ जरा एन क्या हो जाएगा, one by two plus three by two, four by two कितना आ गया टू। तो सिग्निफिकेंस ऑफ एन क्या है, राइट साइड प्रोडक्ट की तरफ मोल का सम कर देना, ठीक है, प्रोडक्ट की तरफ मोल का सम कर देना, ठीक है, ये कहानी है। क्लियर मामला? चलो जैसे कि सवाल कर लेते हैं अपन, इससे आपको आइडिया लग जाएगा, ये कर लोगे तो समझ जाओगे। डीवाईडी निकालना है मुझे, 90% कन्वर्ट कह रहे हैं ए से थ्री बी, बताओ एन क्या है यहां पर, बोल देना जरा आप, ज्यादा फटाफट से एन निकालो, मैं फॉर्मूला लिख रहा हूं। D minus D upon D into N minus one, बोलो जरा फटाफट से क्या आएगा, जल्दी फटाफट से बोलो। एन क्या आएगा यहां पर, 3, पुट कर देना जरा। अल्फा कितना, 90% मतलब 0.9, ठीक है, डी से अलग अलग डिवाइड दे दिया। ये एक काम करो, ज्यादा जल्दी नहीं, आराम से, D minus D upon D into N minus one कितना, थ्री माइनस वन, टू हो गया, इधर चला गया, point nine into two one point eight, क्या आ गया ये, D minus D upon D. तो डी बाई डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one point eight D by D minus one, और माइनस वन इधर गया, इधर चला गया, two point eight D by D आ जाएगा। चेक करना जरा एक बार, क्या ये बात सही है, चेक कर लो जल्दी, फटाफट से चेक करो जल्दी से। क्लियर है एकदम, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, ऐसे करना है, क्लियर है। चलो भाई अब अपन चलते हैं Reaction Quotient पर। कहां गया, फिर अपन PYQ कर लेंगे, काम खत्म, इतना पढ़ना है बस आपको। Reaction Quotient के बारे में बात करेंगे। Reaction Quotient से तुम्हें क्या पता चलता है? Reaction Quotient से तुम्हें इक्विलिब्रियम की डायरेक्शन पता चलती है, फॉरवर्ड या बैकवर्ड। कैसे Reaction Quotient क्यू कैसे निकालते हो? देखो क्यू तुम क्यूसी और क्यूपी दोनों के फॉर्म में निकाल सकते हो। मैं क्यूसी से समझाता हूं, सेम वैसे क्यूपी से होता है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, मैंने एक रिएक्शन ली alpha A plus beta B, क्या बन रहा है इससे? Gamma C plus delta D. ध्यान से देखना जरा, अगर मैं यहां से क्यू निकालूं, क्यूसी निकाल रहा हूं तो कॉन्सेंट्रेशन लेना, क्यूपी निकालो तो प्रेशर ले लेना। क्यूसी क्या आएगा? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी की पावर गामा, डी की पावर डेल्टा और ए की पावर अल्फा और बी की पावर बीटा। अब ध्यान देना, आप बोलोगे सर ये तो आपने केसी लिख दिया ना, यहां पर अगर मैं केसी लिखता तो ये कॉन्सेंट्रेशन इक्विलिब्रियम की होती। इसका मतलब क्यूसी लिखने का मतलब क्या है, ये कॉन्सेंट्रेशन इक्विलिब्रियम की नहीं है। Concentration of A B C D not at equilibrium, ध्यान रखना ये, ठीक है। लिखते वैसे ही है लेकिन इक्विलिब्रियम की नहीं है ये, ठीक है। अब इससे तुम्हें डायरेक्शन कैसे पता चलेगी? आपको ये दिए जाएंगे, क्यूसी निकालोगे या कभी प्रेशर दिया जाए तो क्यूपी निकाल लेना, है ना। तो इसके केसेस हम बनाएंगे क्या, केस वन, अगर क्यूसी और केसी बराबर हो गए तो हम बोल देंगे इक्विलिब्रियम है, सही बात है ना। अगर केस टू, ध्यान देना, ध्यान सुनना ध्यान से, अगर क्यूसी बड़ा है किससे, केसी से, अगर क्यूसी बड़ा है तो तुम ये समझो कि प्रोडक्ट ज्यादा है, और प्रोडक्ट अगर ज्यादा है तो इसे कम करना है, तो फॉरवर्ड सॉरी बैकवर्ड डायरेक्शन जाएगा, तो क्या बोलोगे, बैकवर्ड डायरेक्शन। इस तरीके से प्रेडिक्ट करेंगे, ठीक। अगर केस थ्री की मैं बात करूं, अगर क्यूसी तुम्हारा कम है, कम है, कम है किससे, केसी से, तुम तो ये समझ लो क्यूसी कम है तो ये कम है, ए और बी कम है, ठीक है, उल्टा लिख दिया क्या मैंने, एक बार फिर सुन लो। अगर क्यूसी ज्यादा है, अगर क्यूसी ज्यादा है तो सी और डी ज्यादा है, सी और डी ज्यादा तो ये, हाँ ठीक है ठीक है। अगर क्यूसी कम है तो सी और डी कम है, ए और बी ज्यादा है, सही लिखा है। अगर क्यूसी कम है तो सी और डी कम है, है ना, क्योंकि न्यूमरेटर में, तो इसको बढ़ाना मतलब फॉरवर्ड, सही है एकदम। क्या आएगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन, ठीक है, इस तरीके से करना है, ठीक। QC greater than KC backward और QC less than KC forward आएगा। क्लियर एकदम, एकदम सही है। अब तुम्हें अप्लाई कैसे करना है, ध्यान से सुनना, एक सवाल कर लो जरा, इधर आ जाओ।
इधर आ जाओ, क्या कह रहे हैं इसमें, आना जरा। NOBr से क्या बन रहा है, NO plus half Br two. Kp दिया है, NOBr, NOBr2 are mixed having partial pressure 0.5, 0.4 and 2। अब मुझे यहां से क्यूपी निकाल दो। क्यूपी कैसे निकलेगा, जैसे आप केपी लिखते थे लेकिन वो इक्विलिब्रियम पे नहीं है, ध्यान रखना। तो pressure of NO into pressure of Br2 की power half divided by divided by divided by divided by pressure of partial pressure of NOBr। क्या ये तुम्हें गिवन है? क्या ये तुम्हें गिवन है? क्या ये तुम्हें गिवन है? जल्दी से बोल दो, क्या ये तुम्हें गिवन है? बताओ। प्रेशर ऑफ एनओ कितना है? 0.4, ठीक है, वैल्यू अच्छे से उठाना, 0.4। प्रेशर ऑफ Br2 कितना है? Br2 का 2, सही है। और प्रेशर ऑफ NOBr कितना है? 0.5। चेक कर लो इसको क्या आ रहा है ये। आप मुझे बताओ, केपी दे ही रखा था, तो क्यूपी और केपी में मैं क्या लिख दूं? कौन सा बड़ा है? कौन सा बड़ा है? जल्दी से चेक करो, कौन सा बड़ा है, कौन सा बड़ा है, जल्दी बोलो। चार बाई पांच और अंडर रूट दो कितना होता है? One point four one four. चार बाई पांच into one point four. Check कर लो जरा एक बार, जो भी आ रहा है क्यूपी के और केपी में रिलेशन देख लेना। ज्यादा आ रहा है क्या ये? क्यूपी ग्रेटर देन केपी आ रहा है क्या? चेक करो जरा एक बार, चेक करो। चलो बहुत बढ़िया, तो मैं आंसर लिख रहा हूं, आप लोगों ने बताया बैकवर्ड रिएक्शन, ठीक है, इस तरीके से। क्लियर है एकदम मामला, बहुत बढ़िया, क्लियर है। चलो भाई चलें, एक Simultaneous equilibrium लास्ट टॉपिक और देख लो, Simultaneous equilibrium के बारे में, है ना। चलो भाई ध्यान से देखना जरा, क्या कहानी है इसकी, पढ़ लो जरा। If in any container there are two or more equilibrium existing simultaneously having one or more than one common species, usually one होता है लेकिन वन से ज्यादा भी हो सकता है, then in both or all the equilibrium the concentration of common species the total concentration of that species due to all the equilibrium. जैसे बहुत आसान है, मान लो मेरे पास ऐसा दे रखा है, ए दे रखा है, ठीक है, गैस, इससे क्या बन रखा है, बी प्लस सी, ठीक है, गैस गैस, और मुझे एक इक्विलिब्रियम दे रखा है डी गैस, और इससे क्या बन रहा है, बी प्लस ई, इस तरीके से। तो उन्होंने ये बोला है कि जो इक्विलिब्रियम कॉन्सेंट्रेशन होगी, मान लो आप मुझे एक बार बताओ कॉमन कौन सा है, ये तो देख के बता सकते हो कॉमन कौन सा है, कॉमन दोनों में बी कॉमन है ना। तो मैं ऐसा बोलूंगा कि अगर इधर बी की कॉन्सेंट्रेशन सी वन है, यहां बी की कॉन्सेंट्रेशन सी टू है, आपने सॉल्व करा सी वन सी टू आया, तो टोटल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी क्या आ जाएगी, टोटल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी क्या आ जाएगी बताओ, C one plus C two, ठीक है, ये मतलब है इसका।
Total concentration of B आ जाएगी C one plus C two. दोनों इंडिविजुअल इक्विलिब्रियम आपको कुछ कंडीशन दी जाएंगी, सॉल्व करना, सम कर देना, ठीक है, क्लियर है। ये Simultaneous equilibrium होता है। एक लास्ट टॉपिक और बचा है, ये वाला जो थर्मो में नहीं पढ़ाया था मैंने। गिब्स फ्री एनर्जी का Relation किसके साथ? के के साथ। ध्यान से देखो, अगर मैं डेल्टा जी की बात करूं तो डेल्टा जी का एक Relation होता है delta G naught plus R T L N Q, ठीक है। अगर मैं ऐसा बोलूं आपसे एट इक्विलिब्रियम, तो एट इक्विलिब्रियम क्या होता है? डेल्टा जी होता है बेटा जीरो और क्यू क्या हो जाता है? के के बराबर। अब क्यूसी होगा तो केसी, क्यूपी होगा तो केपी, है ना, क्यू के के बराबर। तो मैं यहां ऐसे लिख रहा हूं डेल्टा जी जीरो है तो डेल्टा जी नॉट क्या आ जाएगा? Minus R T L N K आ जाएगा। और यहां आर की यूनिट आप क्या रखोगे? Twenty five by three. अगर डेल्टा जी नॉट तुम्हारा किसमें है? जूल में, और अगर डेल्टा जी नॉट तुम्हारा कैलोरी में चल रहा है मामला तो आर की वैल्यू क्या रखोगे? टू, ठीक है। बस ये Relation ध्यान रखना, इस Relation से डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है इस वाले से, ठीक है। इस वाले Relation को आप ध्यान रखेंगे, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन मिल सकता है। और तापमान किसमें है? टेम्परेचर केल्विन में, ठीक है, ठीक ऐसा है, ठीक है। आप लॉग के फॉर्म में लिखना चाहो तो 2.3 से मल्टीप्लाई कर देना इधर, ठीक। अब मैं आपको PYQs करवा देता हूं, आपको अच्छा लगेगा जीवन में। चलो भाई 2019 में आ जाओ जरा फटाफट से, 2019 में आओ जरा फटाफट से, 2019 में आ जाओ। क्या कहना है? The incorrect match in the following, बताना जरा। अभी Relation लिखा क्या? डेल्टा जी नॉट क्या आ गया? Minus R T L N K. मुझे बताओ डेल्टा जी नॉट ये आया, अब मुझे बताना, पहला चेक कर लेते हैं। अगर डेल्टा जी नॉट, अगर delta G naught less than zero है, ठीक, तो ये यहां नेगेटिव आएगा, ये नेगेटिव इधर नेगेटिव को काट देगा, तो एल एन के पॉजिटिव आएगा, तो के ग्रेटर देन वन आएगा। तो ये तो करेक्ट है, करेक्ट नहीं चाहिए हमें। अगला देखो, अगर डेल्टा जी नॉट तुम्हारा जीरो है, ठीक, तो यहां तुमने जीरो रख दिया, तो ओवरऑल सब zero, L N K is equal to zero बोल सकता हूं, ये सारे जीरो में चले जाएंगे। L N K is equal to zero मतलब log K is equal to zero, तो के के आ जाएगा टेन की पावर जीरो मतलब वन, इसका मतलब ये भी सही है, ये गलत कर दो मतलब इनकरेक्ट। अगला, अगर delta G naught greater than zero है, अगर डेल्टा जी नॉट तुम्हारा क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, देखना अगर delta G naught greater than zero है तो ये पॉजिटिव है, तो एल एन के की वैल्यू नेगेटिव आएगी, और लॉग की वैल्यू नेगेटिव निकलने का मतलब है के लेस देन वन आएगा, तो ये भी करेक्ट है। इनकरेक्ट पूछा होगा तो डी आएगा, अगर यही होगा, है ना। Delta G naught less than zero पे के लेस देन वन थोड़ी आएगा, ग्रेटर देन वन आएगा। Dholakpur is the right answer, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। चलो भाई बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया जा रहे हो, बहुत ही बढ़िया जा रहे हो। एक सवाल और है 2019 का, फटाफट फटाफट से पढ़ लो। Two S O two plus O two से क्या बन रहा है? S O three, delta H negative, exothermic है। केसी दिया है आपको इतना, टेन की पावर सिक्सटीन है वन पॉइंट सेवन के साथ। Which of the following statement is incorrect? Incorrect चाहिए तुम्हें, है ना, इनकरेक्ट। चलो चेक करो। The equilibrium constant decreases as the temperature increases. बताओ जरा, टेम्परेचर बढ़ाया तो रिएक्शन कहां जाएगी? डेल्टा एच नेगेटिव का मतलब इधर प्लस हीट कर लूं, टेम्परेचर बढ़ाया तो हीट दे दी, हीट कम करना है मतलब बैकवर्ड जाएगी, ऐसा, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा, डिक्रीज, तो ये तो करेक्ट है भाई, बैकवर्ड जाएगी तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिक्रीज होगा ना, ठीक है। The addition of inert gas at constant volume will not affect, बिल्कुल सही है। The equilibrium will shift in forward direction as the pressure increases. बताओ अगर मैंने पी बढ़ाया तो नंबर ऑफ मोल्स बढ़ गए, रिएक्शन कहां जाएगी, जहां मोल कम होंगे, दो और एक तीन, यहां कितने हैं दो, फॉरवर्ड जाएगी, बिल्कुल सही है, मतलब लास्ट आंसर आएगा, देख लो। The equilibrium constant is large suggestive of the reaction going to completion and so no catalyst required. ना कैटलिस्ट तो जरूरत होती है ना कई रिएक्शन में, ऐसा जरूरी थोड़ी है भैया। ओस्टवाल्ड प्रोसेस, कॉन्टैक्ट प्रोसेस, बहुत सारी प्रोसेस होती है, है ना, जहां कैटलिस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। आगे बढ़े, अगला सवाल 2019 का, फटाफट से क्या करना है। In a chemical reaction A plus two B से टू सी प्लस डी बन रहा है, the initial concentration of B was 1.5 times concentration of A. ध्यान सुनना, A प्लस टू बी से क्या बन रहा है, टू सी प्लस डी। ध्यान से देखना जरा, the initial concentration of B was 1.5 times of A, तो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी अगर ए अगर मैंने स्मॉल ए ले लिया तो बी कितना बोल दूंगा, 1.5 टाइम्स ऑफ ए, सही है। देखो initial concentration of B was 1.5 times of A, तो ए को मैंने ए ले लिया तो 1.5 ए हो जाएगा, but the equilibrium concentration of A and B were found to be equal. बस इतना तुम्हें पता होना चाहिए। अब आगे बढ़ जाओ, अब आपको पता है क्या, ये इनिशियल है 0 0, मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या आ जाएंगे, A minus X 1.5 A minus two X, ये टू एक्स और ये एक्स। अब ये दोनों बराबर इक्विलिब्रियम पर, क्या A minus X is equal to 1.5 A minus two X, ठीक है। टू एक्स को इधर ले जाओ तो एक्स बचेगा और 1.5 ए में से ए गया तो 0.5 ए बचेगा। चेक कर लो जरा एक बार, क्या सही है, ठीक है। तो 0.5 ए आ जाएगा तुम्हारा क्या, एक्स। अब आपको क्या निकालना है, के निकालना है। इसका डेल्टा एन जी तो जीरो है, डेल्टा एन जी जीरो है तो तुम्हें वॉल्यूम की तो दिक्कत है ही नहीं, सीधा इसी के फॉर्म में आंसर रख दो। तो के क्या आ जाएगा आपका, ठीक है, टू एक्स का whole square into X divided by A minus X और 1.5 ए माइनस टू एक्स। और यहां से तुमने एक्स निकाल लिया क्या, 0.5 ए पुट कर दो यहां पर, 0.5 ए पुट कर दो और केसी निकालो, ठीक है। Put x is equal to 0.5 A. फटाफट से मुझे केसी बता दो कितना आ रहा है, चेक कर लो केसी कितना आ रहा है, केसी चेक कर लो, ठीक है, जो भी आ रहा है आंसर आ गया आपका, समझ गए ना। इसका ए था तो इसका 1.5 ए हो जाएगा, a minus X 1.5 A minus two X, ये टू एक्स ये एक्स, और ये दोनों बराबर कह रहे हैं ए और बी की, ये ठीक है, निकाल लेना आप। मैंने डेल्टा एन जी जीरो इसलिए लिया ना क्योंकि यहां पर कुछ नहीं दिया होता है तो हम उसको गैसियस फॉर्म में मान लेते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं जल्दी फटाफट से?
चलो भाई अगला सवाल 2019 का, इसको भी कर लो जल्दी फटाफट से, बताओ जरा। Consider the following reversible chemical reaction, A two plus B two से टू ए बी बन रहा है, six A B three A two plus three B two, बताओ जरा क्या करना चाहिए, जल्दी फटाफट से बोलो, जल्दी फटाफट से। कहां पर स्क्वायर होगा? एक मिनट होगा, एक बच्चा कह रहा है स्क्वायर होगा, रुक जाओ जरा, कहां गया? एक बच्चे का कहना है स्क्वायर होगा, ध्यान से देख लेता हूं मैं। टू एक्स का होल स्क्वायर एक्स और ए माइनस एक्स, हाँ वन पॉइंट फाइव ए का यहां स्क्वायर होगा, स्क्वायर छूट गया, इसको सही कर लो, ठीक है, इसको स्क्वायर कर लो, क्यों one point five A minus two, ये टू है ना कॉफिशिएंट, वो तो करना ही पड़ेगा। ए माइनस एक्स सही है, इसकी पावर वन इसकी सही है, यहां स्क्वायर कर लेना, ठीक है, और यहां पर केसी निकाल लेना फिर, ठीक। कहां थे अपन? इधर थे, ठीक है। चलो फटाफट से, चलो फटाफट से आ जाओ, चलो जल्दी जल्दी इधर आओ, इधर आओ, इधर इधर आओ, फटाफट से। क्या आंसर आ रहा है जल्दी से बोलो, क्या आंसर आ रहा है इसका? इसका आंसर बताओ। पिछले वाले का मैंने करेक्ट कर दिया ना, वहां स्क्वायर छूट गया था, टू छूट गया था, लिख लेना। आ जरा A two plus B two से टू ए बी, आपको क्या करना है सुनो, इस वाले को पलट दो और थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। क्यों? यहां टू ए बी है, यहां सिक्स ए बी है, तो पलट के थ्री से मल्टीप्लाई, पलट के पलट के थ्री से मल्टीप्लाई, ये आ गया आपका, देखो चेक कर लो जरा ऑप्शन फटाफट से। The value of KP by KC 2019 का ये देखो ताजा ताजा सवाल ऐसे ही आते हैं, बना लेना यार आप बन जाएंगे। KP by KC for the reaction बताना है आपको, 300 केल्विन पर कह रहे हैं आपसे, आरटी की वैल्यू भी दे रखी है, इसके लिए इसके लिए इसके लिए, बताओ फटाफट से बताओ। एक काम करो, डेल्टा एनजी निकाल के लिख लो बस, बाकी सॉल्व कर लेना। डेल्टा एनजी इसका क्या है? जीरो, सही है। इसका डेल्टा एनजी क्या है? वन, और इसका डेल्टा एनजी क्या है आपका? माइनस टू, ठीक। तो पहले वाले का क्या आएगा? केपी बाई केसी क्या आ जाएगा? आरटी, पहले वाले का आरटी की पावर जीरो, सही है ना, आरटी की पावर जीरो। दूसरे का क्या आएगा? आरटी आएगा तो 24.62, और इसका क्या आएगा? केपी बाई केसी, बताओ आरटी की पावर क्या आएगा? माइनस टू, ठीक है। अब वो चेक कर लेना एक बार आप आरटी की वैल्यू पुट करके, 24.6 पुट करके देख लेना। मतलब ऑप्शन के हिसाब से चलूं ना अगर मैं ऑप्शन के हिसाब से अगर चलना चाहूंगा ना, तो आपका आपका या तो ए होगा या बी होगा, अगर मैं ऑप्शन से चलूं, या तो ए, क्योंकि ये दोनों तो कॉमन है, वन वन ही आ रहा है, और ये R T twenty four point six two, और आर टी की पावर माइनस टू मतलब वन अपॉन आर टी का होल स्क्वायर, तो टेन की पावर, मेरे हिसाब से बदलापुर आना चाहिए आंसर। क्या लग रहा है? आवाज आ तो रही है? हेलो हेलो, आवाज नहीं आ रही? ऐसा हो ही नहीं सकता। करो, क्या आवाज आ रही है? Hello hello hello, one two three mic testing, आ रही है आवाज, है ना? चलो बहुत बढ़िया भैया, बदलापुर आएगा, सही है ना? मैंने तो ऑप्शन के हिसाब से चेक कर लिया, इस टाइप से ऑप्शन से कर लिया करो आप भी। क्लियर है एकदम मामला, ठीक है। एक 2016 का सवाल कर लो, ठीक, फटाफट से कर लो, जल्दी से, फटाफट से। 2016 का क्या कहना है इसमें बताओ। अरे इसी टाइप के सवाल आते हैं। देखो ए प्लस बी से सी प्लस डी 100 दे रखा है, इसका equilibrium constant. If the initial concentration of all the four species were 1 molar, ध्यान सुनना, अब की बार उन्होंने सभी का कॉन्सेंट्रेशन 1 दे रखा, देखो जरा ध्यान से, 1 1 1 1, तो क्या लिखूंगा, 1 माइनस एक्स, 1 माइनस एक्स, और ये 1 पहले से है, एक्स और बनेगा तो 1 प्लस एक्स, ठीक। अब इसका डेल्टा एन जी तो जीरो है, कुछ नहीं दिया तो आप गैस मान के सॉल्व करा करो, है ना। तो डेल्टा एन जी इसका जीरो है, और अगर डेल्टा एन जी जीरो है तो तुम सीधे मोल के टर्म में लिख सकते हो ना के, तो K C is equal to one plus X का whole square upon one minus X का होल स्क्वायर। सही जा रहा हूं मैं एकदम, बिल्कुल सही जा रहा हूं। के सी कितना है, 100 है, तो ये आ गया one plus X upon one minus X. यहां से एक्स निकाल लो जरा फटाफट से, क्या आ रहा है, एक्स निकाल लो, ठीक है, यहां से एक्स निकाल लो। जैसे ही तुमने यहां से एक्स निकाला तुम्हें कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डी निकालना है, और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डी क्या आएगा, वन प्लस एक्स। चलो फटाफट से एक्स बता दो मुझे, कोई किसी ने निकाला हो तो जल्दी से, कितना आ रहा है, जल्दी से, एक्स कितना आ रहा है। अच्छा यहां स्क्वायर होगा ना, हाँ ये तो अभी रखना है। अंडर रूट निकालो, दस is equal to one plus X upon one minus X, क्या आ जाएगा, दस माइनस दस X is equal to one plus X, सही है। तो दस और एक ग्यारह और ये नौ, नौ बाई ग्यारह आ रहा है, नौ बाई ग्यारह एक्स, तो ये क्या आ गया वन प्लस नौ बाई ग्यारह, उन्नीस बाई ग्यारह, नहीं ग्यारह और नौ बीस बाई ग्यारह, <laughs> बीस बाई ग्यारह आ रहा है, चेक कर लो जरा, ठीक है, बीस बाई ग्यारह आ रहा है, चेक करो जरा, बीस बाई ग्यारह आ रहा है, देख लेना एक बार आंसर, बीस बाई ग्यारह आ रहा है, ठीक। अगला बताओ जरा, 2015 का एक हो जाए फटाफट से, चलो फटाफट से अगला बताओ, अगला जल्दी से।
अरे भाई वॉल्यूम तो कट जाएगा ना, वॉल्यूम तुम लग लिख लो, वी स्क्वायर नीचे वी स्क्वायर ऊपर कटेगा ही, ठीक है। आओ जरा, the standard Gibbs energy change 300 kelvin for the reaction is this, मतलब डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव दिया है तो डेल्टा जी भी तो पॉजिटिव ही होगा, है ना, क्योंकि आर टी एल एन के ऐड होना है। तो डेल्टा जी तुम्हारा पॉजिटिव है, डेल्टा जी क्या है, ग्रेटर देन जीरो, और डेल्टा जी पॉजिटिव है इसका मतलब क्या हो गया, रिएक्शन कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, तो लेस देन जीरो पे जाती है ना, रिवर्स होगी, ठीक है। तो फॉरवर्ड हटा दो, फॉरवर्ड हटा दो, आंसर क्या आएगा बीओडी में से, because Q greater than KC, मैंने तो डेल्टा जी से ही कनेक्ट करके बता दिया, आप क्यू से निकाल लो। इसका क्यू निकालना जरा क्या आएगा, निकालो जरा इसका क्यू, इसका क्यूसी आएगा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी कितना है दो, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी कितना है half, divided by concentration of A कितना है वन बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्यूसी कितना आ जाएगा आपका, चार आ जाएगा, और केसी कितना दे रखा है आपको, कुछ दे रखा है क्या, कुछ दे रखा है क्या केसी, कुछ दे रखा है केसी, नहीं दे रखा, इसका मतलब आंसर तो आप लगा ही सकते हो, delta G greater than zero, KC नहीं भी दिया तो भी कर सकते हो, delta G greater than zero, ठीक है। इसका मतलब रिवर्स होगी, और रिवर्स होगी तो बैकवर्ड डायरेक्शन का क्या फंडा होता है, बदलापुर आंसर लगा दूं मैं, सही है ना, बिना इसके ये जरूरत ही नहीं निकालने की तुम्हें भाई, कंडीशन से ही तुम आंसर बता सकते हो, ठीक है। तो वैसे मेरे हिसाब से इसको निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। मतलब आप ऐसे ही लगा लो ना, डेल्टा जी नॉट अगर ये है तो डेल्टा जी भी तो ग्रेटर देन जीरो ही होगा ना, ठीक। बहुत बढ़िया, बदलापुर लगा दो आंसर सीधा, क्लियर है एकदम मामला। अगला सवाल, अगला सवाल कॉन्सेप्चुअल है ये। At constant temperature the equilibrium constant KP for the decomposition of this is expressed by this, ये दे रखा है, एक प्रेशर है एक्स एक्सटेंट ऑफ डिकम्पोजिशन मतलब D.O.D है। Which of the following statement is true, बताओ जरा इन चारों में से क्या है बेटा। केपी या केसी ओनली टेम्परेचर डिपेंडेंट होते हैं, तो KP remain constant with change in P and X, vary नहीं करता, ध्यान रखना, ठीक है, ठीक है, क्लियर, क्लियर है भाई, डिपेंड नहीं करता है, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल, अगला सवाल 99 का इंतजार कर रहा है आपके लिए, चलो जल्दी फटाफट से कर दो। देखना जरा इक्विलिब्रियम में क्या था, तीन x plus y x three y, ठीक है, तीन x plus y x three y, फटाफट से देखो जरा। The amount of x three y at equilibrium is affected by, बताओ जरा, temperature and pressure, temperature only, pressure only, temperature pressure and catalyst, बताओ। देखो कैटलिस्ट से तो अफेक्ट होता नहीं है, ठीक है, और टेम्परेचर प्रेशर, अच्छा इसका डेल्टा एनजी क्या है बताना, इसका डेल्टा एनजी है वन और यहां तीन और एक चार, मतलब माइनस तीन, वन माइनस चार माइनस तीन, इसका मतलब प्रेशर तो अफेक्ट करेगा, डेल्टा एनजी कुछ ना कुछ तो आ रहा है ना, तो आगरा आंसर आ जाएगा इसका, चेक करो जरा, आगरा आंसर आ जाएगा, चेक करो भैया। Amount of x three y के बारे में पूछा है, केपी केसी के बारे में थोड़ी पूछा है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़े।
आगे बढ़े क्या? एक सवाल फटाफट से देख के आंसर लगा देना। For the reaction H two plus I two से two H I the equilibrium constant Kp changes with, किस पे डिपेंड करता है? तापमान पर, ठीक है, टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। ठीक, क्लियर है? तो अब मुझे लग रहा है आपको कुछ कॉन्फिडेंस आया होगा, ठीक, इक्विलिब्रियम में आपको अच्छा लग रहा होगा थोड़ा थोड़ा। एक लास्ट क्वेश्चन और कर लेते हैं 2018 का, ठीक है, इसी टाइप के सवाल आते हैं, देखो सारे ही तो करा दिए मैंने, 19 के, 18 के और भी पीछे के, ठीक है। चलो भाई फटाफट से इस लास्ट क्वेश्चन को और कर लेते हैं और फिर आप अगले लेक्चर की तैयारी कीजिए। चलो भाई आ जाओ जरा फटाफट। Aqueous solution contains 0.01 molar H2S and 0.2 molar HCl, ठीक है। If the equilibrium constant for the formation of HS minus from H2S, ध्यान सुनना, H2S से क्या बनाना है? HS minus, तो एक H plus निकालूंगा, इसका K1 क्या है? K1 क्या है? 1 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, तो 10 की पावर माइनस सेवन लिख देता हूं, ठीक। And that of H2 minus from HS minus, H2 minus from H2 minus from HS minus, इसको मैं K2 लिख दूं, और K2 कितना है? 1.2 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टीन, सही है। देखो जरा, तो ये और ये ध्यान से देखो, ये और ये तुम्हें पता है। Then concentration of H two minus तुम्हें निकालना है। एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ मुझे, आपको एच टू एस दिया है, एच सी एल दिया है, तो मैं एक काम करता हूं, एच टू एस की रिएक्शन लिख लेता हूं। कैसे? एक काम करो, इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड कर दोगे तो नेट रिएक्शन क्या बनेगी, ध्यान से देखना जरा। इन दोनों को ऐड कर दोगे तो बनेगा एच टू एस से क्या आएगा, दो H plus plus H two minus, और इसका के थ्री क्या हो जाएगा, के वन इंटू के टू। कितना हो जाएगा के वन इंटू के टू बताओ, वन पॉइंट टू इंटू टेन के पावर सात और तीन दस, माइनस बीस हो जाएगा, ठीक है, वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी, ठीक। अब तुम यहां से के थ्री लिख लो, क्या आएगा के थ्री, एच प्लस का whole square H two minus divided by H two S. K three कितना है, वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी, ठीक है। एच प्लस कितना है, एच सी एल में जो दिया था, देखो क्योंकि ये स्ट्रांग है ना, ये वीक है, तो यही सबसे ज्यादा आएगा, एच प्लस यहीं से ज्यादा आएगा, इसको डिस्कार्ड कर देना। तो एच प्लस क्या आ गया, point two, H plus point two मतलब पॉइंट टू का होल स्क्वायर, ये तुम्हें निकालना है। और एच टू एस कितना है, एच टू एस कितना है, एच टू एस कितना है, पॉइंट वन, ठीक है, एच टू एस कितना है, पॉइंट वन। तो यहां से एच टू माइनस तुम्हारा आ जाएगा, सॉल्व कर लो जरा कितना आ रहा है, ठीक है, यहां से एच टू माइनस आ जाएगा, सॉल्व कर लो, ठीक।
फटाफट से सॉल्व करो कितना आ रहा है। तो यहां से सॉल्व करने पर कुछ कुछ ऐसा आएगा कि ये तो हो गया टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, चलो मैं ही कर देता हूं, वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस बीस, और ये है पॉइंट वन, और ये पॉइंट टू पॉइंट टू दो बार लिख लो, ठीक है। ये हो जाएगा इधर से ऊपर सौ हो जाएगा, ये दस बचेगा, माइनस उन्नीस बचेगा, one point two by four into ten की पावर माइनस उन्नीस, one point two by four into ten की पावर माइनस उन्नीस, तो पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर माइनस उन्नीस, तीन इंटू टेन की पावर माइनस बीस, ऐसा कुछ आएगा। बदलापुर आंसर आएगा, चेक करना जरा एक बार, बदलापुर आ रहा है, बदलापुर आंसर आ रहा है, चेक कर लो एक बार, वो तो कैलकुलेशन तो यार खुद से भी कर सकते हो ये सब, है ना। मुझे बदलापुर लग रहा है, चेक कर लो एक बार, क्या सही है, सही है क्या बदलापुर? भैया H C L strong H two S weak है ना। अरे यार तुम्हें इक्विलिब्रियम कौन, देखो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कितने कम दिए हैं, तो यहां से H प्लस तो बहुत कम आएगा, तो तुम HCl से ही मैक्सिमम H प्लस लोगे। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। चलो भाई ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, बस और क्या, जिंदगी एकदम सफल है तुम्हारे आज, ठीक है। चलो जाते जाते हम आपसे एक बात कहना चाहते हैं, ये बात कल से हमारे दिल में थी, आप यहां पर आए, थैंक यू सो मच, आपने chemical equilibrium का जबरदस्त रिवीजन किया, मुझे अच्छा लगा, आई होप आपको भी अच्छा लगा होगा। मैंने लास्ट ईयर के क्वेश्चन करके दिखा दिए, इसी टाइप के ही बेटा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जिस टाइप के मैंने आपको कराया उसी टाइप के आते हैं। देखो सीधा सीधा केपी केसी Relation वाला क्वेश्चन देखा होगा आपने, मैक्सिमम टाइम आया है, केपी बाई केसी वाला, केपी इक्वल टू केसी आरटी के पावर डेल्टा एनजी, एक वो Relation हो गया, एक आपका D.O.D पर बेस्ड केसी केपी निकालने वाला आ गया, और एक आपका क्या हो गया Le Chatelier. बेसिकली आप इन तीनों चीज पे फोकस करके जाना है ना, क्लियर है। चलो बेटा मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, अगले लेक्चर की आप तैयारी कर लो, तब तक के लिए ओके बाय।